जब भी हम बात करते हैं Digital Marketing की तो बहुत सारे लोगों के माइंड में एक ही थॉट आता है कि अगर आपको Digital Marketing करनी है या अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जाना है, अपने बिजनेस को अपने कस्टमर्स को ऑनलाइन हैंडल करना है, तो इसके लिए या तो आपके पास प्रोफेशनल एंड टेक्नोलॉजी वाले स्किल्स होने चाहिए या फिर आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव कोर्सेज करने पड़ सकते हैं। तो अगर मैं आपको बोलूं कि इन तीनों प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आज इस वीडियो में आपको मिलेगा तो होगा ना अमेजिंग। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं WhatsApp Business का कंप्लीट कोर्स। तो सबसे पहली चीज, इसके लिए आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है because it is completely free और एक ही वीडियो में आप पूरा WhatsApp Business सीखेंगे। और उसी के साथ ही अगर आपके पास सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन है, आपके पास कोई लैपटॉप नहीं है, कोई हाई एंड सिस्टम नहीं है, सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन है, तो भी आप इस कोर्स को आसानी से सीख सकते हो और किसी भी बिजनेस को व्हाट्सएप के थ्रू उसको ऑटोमेट कर सकते हो, उसको ऑनलाइन हैंडल कर सकते हो, उसको प्रमोट कर सकते हो। और इस पूरी वीडियो में आपकी खुद की लैंग्वेज में एकदम ABCD से, एकदम बेसिक से लेकर कंप्लीट WhatsApp Business आप सीखेंगे, जिससे कि आप खुद के बिजनेस को एज वेल एज अपने क्लाइंट्स के बिजनेस को WhatsApp Business के थ्रू प्रमोट कर पाएं, उसका जो मैनेजमेंट है वो बहुत इजी कर पाएं। अब सवाल आता है कि व्हाट्सएप ही क्यों? क्योंकि देखिए आज के टाइम में इस पूरी दुनिया की आधी पॉपुलेशन से भी ज्यादा लोग व्हाट्सएप को यूज करते हैं। That makes WhatsApp a perfect platform to promote and handle your business. तो पूरी वीडियो आपको देखनी है एकदम एंड तक। वीडियो खत्म होने के बाद में अगर आपको लगे कि लाइक एक परसेंट भी इस वीडियो से आपने कुछ सीखा या फिर कुछ आपको नया सीखने को मिला, तो जरूर हमें कमेंट सेक्शन में बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करना और इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि WsCube Tech आपके लिए लेकर आता रहता है रेगुलरली नए कोर्सेज, वो भी एकदम फ्री में अपने यूट्यूब चैनल पर। सो, अभी तक अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। सो, चलिए फिर बातें खत्म करते हैं और जल्दी से वीडियो को शुरू करके और सीखते हैं WhatsApp Business।
WhatsApp Business क्या है, ये कैसे काम करता है, और अगर आप एक बिजनेस पर्सन हैं, आपका एक बिजनेस है, तो क्यों अभी के अभी आपको WhatsApp Business पे स्विच करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे आज की इस एक वीडियो में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So WhatsApp Business की आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ये जो व्हाट्सएप मैसेंजर है जिसे हम सभी अपने फ़ोन्स में, अपने डेस्कटॉप में यूज़ करते हैं, और ये WhatsApp Business, क्या ये दोनों अलग-अलग ऐप्स हैं या फिर दोनों सेम ही है? तो देखो ये दोनों एक अलग-अलग ऐप्स हैं। व्हाट्सएप ऐप जो है, व्हाट्सएप मैसेंजर जिसे हम कहते हैं, वो भी एक एप्लीकेशन है जो आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करते हो, जिसके साथ आप अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिलीज के साथ कनेक्ट करते हो। आप एक दूसरे को video calls, voice calls, messages, ये सारी चीज़ें सेंड कर सकते हैं। सो, वहीं अगर मैं बात करूं WhatsApp Business की, तो WhatsApp Business मेटा का ही एक प्रोडक्ट है, ये भी एक एप्लीकेशन ही है। व्हाट्सएप मैसेंजर अलग है और WhatsApp Business जो ऐप है वो अलग है। WhatsApp Business ऐप जो है वो यूज़ किया जाता है मोस्टली जो हमारे बिजनेसेस हैं वो सारे इसको यूज़ करते हैं। चाहे मैं बात करूँ एक स्मॉल बिजनेस की या एक मीडियम बिजनेस की, सभी तरह के बिजनेसेस WhatsApp Business को यूज़ करके अपने customers के साथ में जो उनके साथ जो कॉन्वर्सेशन है, जो उनका एंगेजमेंट है, उसको काफ़ी ज़्यादा ईजी बना सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेंजर के कंपैरिजन में WhatsApp Business ऐप में आपको काफ़ी सारे अलग ऑप्शंस मिलते हैं जो कि अपने बिजनेस को अपने customers के साथ, अपने क्लाइंट्स के साथ प्रेजेंट करने में आपकी हेल्प करते हैं। व्हाट्सएप मैसेंजर और WhatsApp Business दोनों ही फ्री एप्लीकेशन है, यानी इनको यूज़ करने के लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा। वहीं उसी की जगह पर WhatsApp Business का ही एक बहुत ही एडवांस अपग्रेडेड वर्जन आता है जिसे हम कहते हैं WhatsApp API, जिसकी आने वाली वीडियोस में हम बात करेंगे। तो WhatsApp API जो है वो बहुत बड़ी जो कंपनीज होती हैं जिनका कस्टमर डेटाबेस बहुत ज़्यादा होता है, वो कंपनीज WhatsApp API को यूज़ करती हैं, जिनकी आगे हम बात करेंगे। तो WhatsApp Business में आपको व्हाट्सएप मैसेंजर के कंपैरिजन में कुछ एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप मैसेंजर में आप सिर्फ अपनी प्रोफाइल फोटो, अपना स्टेटस, अपनी बायो सिर्फ यही लगा सकते हो। लेकिन अगर मैं बात करूं WhatsApp Business में मिलेंगे तो आपको अपनी वेबसाइट, अपने लोकेशन, अपने वर्किंग आवर्स, ये सारी चीज़ें अपने बिजनेस से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप अपने customers तक पहुंचा सकते हो। उसी के साथ ही जो भी आपने मैसेजेस किए हैं उनका जो भी रिस्पॉन्स है उसका एक डेटा भी आपको यहाँ पर मिलता है, उसका एनालिटिक्स हम कह सकते हैं आपको बिजनेस ऐप में आपको मिलता है। उसी के साथ ही quick replies, away messages, automated messages, ये सारे ऑप्शंस भी आपको WhatsApp Business में मिलेंगे जो कि व्हाट्सएप मैसेंजर्स में आपको नहीं मिलते हैं। उसी के साथ ही आप अपना कैटलॉग भी जनरेट करके WhatsApp Business ऐप पर रख सकते हो, सो that कोई भी पर्सन आपकी प्रोफाइल में अगर जाएगा व्हाट्सएप पर ही तो उसे आपका कैटलॉग, आपकी बिजनेस डिटेल्स वहां पर दिख जाएंगी। अब अगर हम ये बात करें कि WhatsApp Business कितना ज़्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो अगर आप एक बिजनेस पर्सन हैं, एक बहुत ही स्मॉल बिजनेस भी अगर आपका है, अगर आप अपने घर से ही कुछ बिजनेस ऑपरेट कर रहे हो, या फिर let's say आपका कोई एक मीडियम स्केल भी अगर एक बिजनेस है, कोई आपका सर्विस बेस्ड कंपनी है या फिर कोई प्रोडक्ट बेस्ड ही आपकी कंपनी है, तो आप सभी के लिए ये जो WhatsApp Business है ये काफ़ी यूजफुल है। और इसको जो यूज़ करने वालों की जो रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अभी अगर मैं करंटली बात करूँ तो 50 मिलियन से भी ज़्यादा एक्टिव यूजर्स हैं WhatsApp Business के, मैं व्हाट्सएप की बात ही नहीं कर रही हूँ। और व्हाट्सएप मैसेंजर्स जो हैं उसकी अगर मैं बात करूं तो दुनिया का तीसरा सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है व्हाट्सएप मैसेंजर। तो व्हाट्सएप मैसेंजर पर जो इतनी सारी ऑडियंस है, ये WhatsApp Business ऐप के थ्रू आप उन सभी ऑडियंस को टारगेट कर सकते हो। और बहुत सारी जो रिसर्चेज हैं वो ये शो करती हैं कि अगर आप व्हाट्सएप के थ्रू एक कस्टमर को स्ट्रीमलाइन करते हो या फिर उसके साथ में एंगेजमेंट करते हो तो उसको रिटेंशन एज वेल एज उसका जो कमबैक है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है as compare to other platforms.
क्योंकि देखिए, आप खुद से पूछिए, भले आप अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, आप जो मेल्स हैं अपने या जो अपने टेक्स्ट मैसेजेस हैं उनको कितना ओपन करते हैं। बहुत ही दिन में एक या दो बार हम अपने मेल्स या फिर टेक्स्ट मैसेजेस चेक करते हैं। लेकिन अगर मैं व्हाट्सएप की बात करूं तो व्हाट्सएप हम डेली दिन में करीब 10 से 20 बार ओपन करते हैं। तो ऐसे में अगर वहां पर हमें कुछ मैसेजेस मिलते हैं तो ऑब्वियस सी बात है हमारा जो एंगेजमेंट है उनके साथ हो, इसके चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि whatsapp business का यूज़ करके हम लोगों को स्पैम करना शुरू कर देंगे, बहुत सारे मैसेजेस, प्रमोशनल मैसेजेस भेजना शुरू कर देंगे, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा आपने किया तो whatsapp business में आपका जो अकाउंट है वो ब्लॉक भी हो सकता है, रिपोर्ट भी हो सकता है, क्योंकि कोई पर्सन भी आपको रिपोर्ट कर सकता है, तो वो चीज़ आपके लिए ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर ज़्यादातर जो व्हाट्सएप मैसेंजर का यूज़ किया जाता है वो ट्रांजैक्शनल मैसेजेस भेजने के लिए किया जाता है या फिर कोई ऐसा ऑफर भेजने के लिए किया जाता है जो कि उस पर्टिकुलर कस्टमर की प्रीवियस सर्च हिस्ट्री से रिलेटेड हो। अदरवाइज आप जो है स्पैम में चला जाएगा आपका बिजनेस और वह ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते। हम सेटअप करने वाले हैं अपने बिजनेस के लिए WhatsApp business ऐप को। तो डाउनलोड करने से लेकर कैसे हम इसको सेटअप करेंगे ये सारी चीज़ें हम समझेंगे, वो भी बहुत ही ईजीली। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन। आप सेम चीज़ को जो है डेस्कटॉप में भी कर सकते हैं, अपने डेस्कटॉप में भी जो है whatsapp business को आप लॉगिन करके वहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। लेकिन आ, क्योंकि व्हाट्सएप जो है वो एक मैसेंजर ऐप है तो मोबाइल फ़ोन में इसके जो फीचर्स हैं या फिर मैं कहूँ इसका जो यूज़ करना है इसको, ये बहुत ही आसान हो जाता है। तो सबसे पहले इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो सिंपली इसके लिए आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। ये सेम चीज़ आपको आईओएस में भी मिल जाएगा। यहाँ पर जाकर हम टाइप करेंगे whatsapp business, ठीक है। whatsapp business आने के बाद में ये देखिए, ये वाली यहाँ पर जैसा आपको आइकन दिख रहा है, ये हमारी जो है ऐप आ जाएगी। इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं जल्दी से। सो ये जो ऐप है ये हमारी हो चुकी है इंस्टॉल। इसको अब हम ओपन कर लेते हैं। तो ओपन जैसे आप करेंगे तो इसका इंटरफेस जो कुछ कुछ है वो व्हाट्सएप जैसा ही है, तो आपको ज़्यादा परेशानी इसमें नहीं आएगी। आ, हम ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है इसको वो कर लेते हैं, देन हम इसको अलाउ कर लेंगे और यहाँ पर आपको अपनी कंट्री जो है उसको चूज़ करना है। तो मैं यहाँ से कंट्री चूज़ कर देती हूँ इंडिया, और फिर आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालना है। तो अब जैसे मैंने ओटीपी यहाँ पे डाल दी है, यहाँ पर ये कॉन्टेक्ट्स और मीडिया की जो है इन्फॉर्मेशन यहाँ पर पूछ रहा है, तो इसको हम इस तरह से कंटिन्यू कर देते हैं और इनको अलाउ कर देते हैं हमारा मीडिया, ठीक है। तो अभी it was looking for some backup, but backup इस फोन में कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको नेम डालना है, ठीक है। तो नेम जैसे यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर डिटेक्ट हो गया, that is WsCube Tech। आपका अपना जो बिजनेस का नाम है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके अलावा फिर यहाँ पर हमें कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, तो जो भी आपकी कैटेगरी है, जो भी बिजनेस है आपका, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से कर लेती हूँ इसको, जैसे एजुकेशन मैंने यहाँ पर कर लिया।
उसके अलावा कुछ और ऑप्शंस आ रहे हैं, दैट इज़ डिस्क्रिप्शन. तो यहाँ पर आप अपने बिजनेस का डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। बिजनेस डिस्क्रिप्शन के साथ में आप अपने बिजनेस का एड्रेस भी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं डिस्क्रिप्शन और बिजनेस एड्रेस दोनों यहाँ पर डाल देती हूँ जल्दी से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपने कंपनी का एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन डाल दिया है। आप भी यहाँ पर दो तीन लाइंस में अपना डिस्क्रिप्शन डाल दीजिए, उसी के साथ में मैंने एड्रेस डाल दिया है और अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूंगी, ठीक है। अब जो है यहाँ पर ये अपडेट मांग रहा है तो इसको हमने कर दिया और अब आप देखेंगे कि ये जो इनिशियलाइजेशन इसकी शुरू हो रही है। अब यहाँ पर आपका जो है कैटलॉग आप ऐड कर सकते हो, जिसकी हम आगे बात करेंगे कि कैसे उसे जनरेट करें और कैसे उसे अपलोड करें, ठीक है। तो अभी मैं जो है इसको नॉट नाउ पे क्लिक कर रही हूँ और इस तरह से ये मेरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ चुकी है। अब यहाँ पर देखोगे इसमें काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे। फर्स्ट इज़ आपका बिजनेस प्रोफाइल मैनेज करने का ऑप्शन है। आप अपने बिजनेस आवर्स, अपनी ईमेल आईडी, अपना वेबसाइट, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डाल सकते हैं। अपना जो कवर पेज है, अपना जो प्रोफाइल पिक्चर है वो आप यहाँ पर लगा सकते हो। जैसे मैं सबसे पहले जल्दी से एक प्रोफाइल पिक्चर लगा देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ये अपना लोगो ले लिया है एज अ प्रोफाइल पिक्चर, ठीक है। वैसे ही हम कवर फोटो भी जल्दी से लगा देते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से ये मैंने कवर फोटो भी यहाँ पर लगा दिया है, देख सकते हो आप यहाँ पर। और बाकी हम बिजनेस आवर्स हम यहाँ पर अपने लगा सकते हैं, अपनी ईमेल आईडी और अपनी वेबसाइट भी लगा देंगे। उसी के साथ आपके जो प्रोडक्ट की पिक्चर्स हैं, आपके जो कैटलॉग हैं वो यहाँ पर आ जाएगा। उसी के साथ ही आपका ये जो स्टेटस है, यानी जैसे here there I am using WhatsApp, ऐसे आप इसको चेंज कर सकते हैं एंड आपका ये फ़ोन नंबर यहाँ पर आ जाएगा। उसी के साथ में आपका कैटलॉग का ऑप्शन है, आपका फेसबुक पर एडवर्टीजमेंट करने का ऑप्शन है, फेसबुक और इंस्टाग्राम को कनेक्ट करने का ऑप्शन है यहाँ पर, ठीक है। उसी के साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट मैसेजेस जैसे ग्रीटिंग मैसेजेस, जैसे कोई आपको फर्स्ट मैसेज भेजे तो क्या ग्रीटिंग मैसेज आना चाहिए, अवे मैसेज मतलब जब आप किसी को रिप्लाई करने में अनेबल हो, कुछ टाइम आपको लग रहा है आपके पास आपका फ़ोन नहीं है तो आप क्या मैसेज आए, या फिर कोई क्विक रिप्लाईज भी आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हो, ठीक है। उसी के साथ में आपकी चैट्स यहाँ पर आ जाएंगी, जिन भी लोगों से आप चैट कर रहे हो या किसी को आपने मैसेज भेजा है, आपके पास मैसेज आया तो इस ऑप्शन में आ जाएगा। और बाद में हम आगे बात करेंगे इसकी कि कैसे चैट्स को भी मैनेज कर सकते हैं। देन आपके स्टेटस यहाँ पर आ जाएंगे, जिन जिन लोगों के आपने कॉन्टैक्ट वगैरह सेव कर रखे हैं वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे, कॉल्स जो भी आपके हुए हैं वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये बहुत ही ईजी तरीके से हमने यहाँ पर जो हमारा whatsapp business है वो सेटअप कर लिया है। हम बात करेंगे व्हाट्सएप एपीआई की। तो व्हाट्सएप एपीआई क्या होता है, किस तरह से आप इसको अपने बिजनेस के लिए यूज़ कर सकते हैं और जो भी सारी चीज़ें आपको व्हाट्सएप एपीआई के बारे में या whatsapp business api के बारे में पता होनी चाहिए वो सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिलेंगी। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो whatsapp business API एक तरह का एपीआई है। एपीआई मतलब एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस, जो कि बिल्ड किया है मेटा ने 2018 में, इसलिए जिससे कि जो बिजनेसेस हैं वो अपने कस्टमर्स के साथ में जो मैसेजेस का एक्सचेंज है या फिर उनसे जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा सीमलेसली तरीके से कर पाएँ, यानी बहुत ही आसानी से अपने कस्टमर्स के साथ जुड़ पाएँ, उनके साथ एंगेज हो पाएँ, उनको ट्रांजैक्शनल, प्रमोशनल, कमर्शियल मैसेजेस जो हैं भेज पाएँ। अब ऐसा हुआ क्यों? तो इसका रीज़न बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस था कि
टू थाउजेंड अगर मैं सेवनटीन के बाद की अगर बात करूं तो व्हाट्सएप बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका था और आज की भी अगर मैं बात करूं तो दुनिया का तीसरा सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है व्हाट्सएप। तो बहुत सारे जो बिजनेसमैन हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से जो है वो लोग ईमेल्स को छोड़ के, मैसेजेस को छोड़ के वो व्हाट्सएप पर स्विच करने लगे अपने कस्टमर्स से बात करने के लिए, को मैसेजेस भेजने के लिए। और इसका रीज़न यही था क्योंकि जो ऑडियंस थी हमारी, यानी जो हमारे कस्टमर्स थे, वो काफ़ी टाइम स्पेंड कर रहे थे व्हाट्सएप पे rather than opening their emails और टेक्स्ट मैसेजेस। तो जब फेसबुक ने, यानी मेटा जिसका आज कंपनी का नाम है, व्हाट्सएप को एक्वायर किया 2014 में, तो व्हाट्सएप की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई और जैसा मैंने अभी आपको बताया कि बिजनेसेस के लिए भी लोग जो हैं यूज़ करने लगे व्हाट्सएप को, तो 2018 में मेटा ने ये WhatsApp business API जनरेट किया। WhatsApp business ऑलरेडी यहाँ पर था जो कि एक एप्लीकेशन है, लेकिन अगर किसी का और भी ज़्यादा लार्ज स्केल का अगर बिजनेस है तो ऐसे केस में whatsapp business में हमें कई फीचर्स नहीं मिलते हैं, तो ऐसे में व्हाट्सएप एपीआई वहाँ पर लॉन्च हुआ। अब WhatsApp business API यूज़ कैसे करते हैं, तो WhatsApp business API क्योंकि ये एक इंटरफेस है तो इसे यूज़ करने के लिए हमें एक सेपरेट सीआरएम की ज़रूरत पड़ेगी, यानी आपको यहाँ पर सर्विसेज लेनी पड़ेंगी WhatsApp business प्रोवाइडर्स की। ऐसे में बहुत सारे यहाँ पर WhatsApp business प्रोवाइडर्स हैं जो कि आपको एक डैशबोर्ड प्रोवाइड करते हैं जिससे आप व्हाट्सएप एपीआई के फीचर्स जो हैं वो यूज़ कर पाएँ। अब जैसे कई सारे ऐसे अगर मैं आपको बिजनेस प्रोवाइडर्स के नाम बताऊँ, इंडिया में अगर बहुत ज़्यादा जो पॉपुलर हैं that is Wati, bot space, call bell, ऐसे कई सारे आपको जो ये डैशबोर्ड प्रोवाइडर्स हैं ये मिल जाएंगे। तो आपको इन लोगों को पे करके व्हाट्सएप एपीआई जो है वो कनेक्ट करके और आप व्हाट्सएप एपीआई यूज करते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपके लिए क्या बेस्ट है, क्या WhatsApp business ही आपके लिए सफिशिएंट है या फिर आपको WhatsApp business API पे स्विच करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले तो बात करते हैं प्राइसिंग की। तो जो WhatsApp business है वो एकदम कंप्लीटली फ्री है, उसमें आप जो जो फीचर्स आपको मिल रहे हैं सारे आप यूज कर सकते हैं और विदाउट पेइंग एनीथिंग। लेकिन WhatsApp business API API free है, लेकिन जिस सीआरएम को आप यूज करेंगे, जिस WhatsApp business प्रोवाइडर को आप यूज करेंगे, उसको आपको पे करना पड़ सकता है। कई बार एक कॉन्वर्सेशन का 0.2 रुपीस से लेकर 0.8 रुपीस तक जो है वो लोग आपसे चार्ज कर सकते हैं और this pricing can vary from company to company. तो अगर आपका एक स्मॉल बिजनेस है, अगर आपका एक ऐसा बिजनेस है जो एक या दो लोग मिलकर चला रहे हैं या कोई ऐसा प्रोडक्ट बेस्ड है, let's say मैं एक रेंज अगर दूं तो मंथली अगर आपका हज़ार या दो हज़ार कस्टमर्स से आपको बात करनी पड़ती है तो I think WhatsApp business is good for you. इसमें आप सारी चीज़ें जैसे कैटलॉग ऐड करना, अपने बिजनेस इंफॉर्मेशन ऐड करना, कुछ अवे मैसेजेस आप डाल सकते हो कि जैसे अगर आप मैसेजेस का रिप्लाई देने के लिए अवेलेबल नहीं हो तो क्या मैसेज उनको जाएगा, तो अपने लिंक्स वगैरह शेयर कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो।
लेकिन WhatsApp business API में आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे important feature that is WhatsApp business app जो है वो एक ही सिंगल यूजर जो है वो यूज कर सकता है एट अ टाइम, ठीक है, मैक्सिमम दो डिवाइसेस में, एक डेस्कटॉप में, एक फोन में। लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ पर बिजनेस एपीआई की, तो मल्टीपल जो यूजर्स हैं वो इसको एक साथ यूज कर सकते हैं। तो अगर आपकी एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, एक पूरी एंटरप्राइज है और काफी कह सकते हो फैला हुआ अगर आपका बिजनेस है, तो WhatsApp business API is perfect for you, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको WhatsApp business ऐप में नहीं मिलेंगे। जैसे कि चैट बॉट्स का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप अपनी चैट बॉट जनरेट कर सकते हो जो कि आपके बिहाफ पे आपके कस्टमर्स के साथ में जो बेसिक क्वेश्चनर है उनको जवाब देगी और उनसे बात करेगी। उसी के साथ में बहुत ही डिटेल में आपको जो आपके जो मैसेजेस हैं, जो आपकी ऑडियंस के साथ आपका एंगेजमेंट हुआ है, उसका डिटेल में एनालिटिक्स आपको मिल जाता है। उसी के साथ में चैट ग्रुप्स आपको मिल जाते हैं। तो बहुत ही अगर आपका एक मास कस्टमर का डेटाबेस है तो WhatsApp business API is perfect for you. लेकिन बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि WhatsApp business API, API आपको प्रोवाइड करवा रहा है व्हाट्सएप मेटा, लेकिन आपको एक बिजनेस प्रोवाइडर की हेल्प लेनी पड़ेगी जिसकी हम आगे आने वाले वीडियोस में बात करेंगे। हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने WhatsApp business में कैटलॉग्स जो हैं उनको ऐड कर सकते हो, अपने प्रोडक्ट्स को ऐड कर सकते हो, अपनी सर्विसेज को लिस्ट कर सकते हो, जिससे कि कोई भी कस्टमर जब आपका व्हाट्सएप ओपन करेगा, आपकी प्रोफाइल पे जाएगा, तो उसे आपका जो भी प्रोडक्ट्स हैं आपके, आपकी सर्विसेज हैं, आपके कैटलॉग्स हैं, वो उसे डायरेक्टली वहीं पर दिख जाएंगे। तो चलिए चलते हैं WhatsApp business पर और देखते हैं कि कैसे हम अपने प्रोडक्ट्स को वहां पर ऐड करेंगे। सो ये जो पर्टिकुलर tutorial है ये मैं मोबाइल फ़ोन पर आपके लिए लेकर आई हूँ। सेम चीज़ जो है आप डेस्कटॉप पर भी कर सकते हो, बट क्योंकि व्हाट्सएप हम यूज़ कर रहे हैं तो इसका जो एक्चुअल मज़ा है, एक्चुअल जो अच्छे से जो आप फीचर्स यूज़ कर सकते हो वो मोबाइल फ़ोन में ही कर पाओगे, ठीक है। तो मैं सबसे पहले आ जाती हूँ बिजनेस पर। तो ये देखिए, ये हम WhatsApp business पर आ चुके हैं। आप अगर यहाँ पर देखोगे तो ये जो थ्री डॉट्स हैं इन पर आपको करना है क्लिक। यहाँ पर जाने के बाद में आप जाएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आप देखोगे तो यहाँ पर आपकी जो भी व्हाट्सएप है उसकी सेटिंग्स आ गई। यहाँ पर आपको जाना है बिजनेस टूल्स में। जैसे ही आप बिजनेस टूल्स में जाओगे, सबसे पहला ऑप्शन है बिजनेस प्रोफाइल का। यहाँ पर आप अपने बिजनेस की डिस्क्रिप्शन जो है, आपका जो एड्रेस है, आपकी जो कैटेगरी है, आपके बिजनेस आवर्स हैं, उन सबको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है कैटलॉग का। तो यहाँ पर अब आप अपने जो कैटलॉग्स हैं उनको ऐड कर सकते हो। अब देखो कैटलॉग होता क्या है, कई तरीके से आप इसको बना सकते हो। आप कुछ इमेजेस रख सकते हो जिसके अंदर आपके मेन मेन प्रोडक्ट्स वहाँ पर लिस्टेड हों। उसी के साथ में आप एक पीडीएफ क्रिएट कर सकते हो, अपना एक मेन्यू पूरा बना सकते हो। जैसे अगर आप फूड बिजनेस में हो तो आप एक पूरा का पूरा मेन्यू जो है उसका पीडीएफ, उसकी वर्ड फाइल जो है यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर अब मैंने क्या किया है, जैसे मैं सबसे पहले क्लिक करूंगी ऐड आइटम पर, एक से ज़्यादा भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो अब आप अगर आप कुछ भी ऑनलाइन यहाँ पर सेल करना चाहते हैं, यानी कुछ भी अगर आप यहाँ पर प्रोडक्ट लिस्ट करना चाहते हो, तो उससे पहले आपको कुछ ये इन्फॉर्मेशन जो है वो व्हाट्सएप को आपको देनी पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं ये कर लेती हूँ। तो सबसे पहले लीगल बिजनेस नेम आ गया, बिजनेस टाइप यहाँ पर आ गया, ठीक है, एक प्राइवेट कंपनी है ये, तो इसको मैं यहाँ पर सेव कर देती हूँ।
आप अपना बिजनेस टाइप जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। देन आपका बिजनेस एड्रेस, आपका कस्टमर केयर नंबर, तो मोबाइल फ़ोन नंबर जो मेरा सेम मोबाइल फ़ोन नंबर है वो मैं डाल देती हूँ यहाँ पर। देन ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर अपना डाल दीजिए। उसी के साथ में लास्ट में एक ऑप्शन आ रहा है ग्रीवेंस ऑफिसर नंबर, तो इसका मतलब है कि जो पर्सन आपके कंपनी रिलेटेड डिस्प्यूट सॉल्व करने में रेडी है, यहाँ पर मैंने ओनर का जो है वो नाम डाल दिया, उसकी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल दी है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर डाल सकते हो। अगर आपका खुद का बिजनेस है तो खुद का नाम और खुद की ईमेल एड्रेस आप डाल सकते हो। ये करने के बाद में अब हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और इसको कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही हम इधर आ जाएंगे, हमने ये ऐड कर दिया है, तो अब यहाँ पर आपको ऑप्शन आ रहा है कि आप अपनी इमेजेस ऐड कर सकते हो, अपने आइटम का नाम और ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो देखो पहला जो आइटम मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वो जैसे कि ये एक इमेज है, ये मैं ऐड कर रही हूँ। जैसे सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एथिकल हैकिंग का जो एक ब्रोशर है ये मैंने यहाँ पर डाल देती हूँ, जैसे कि the complete ethical hacking course, ठीक है, ये मैंने डाल दी। प्राइस इसकी हम डाल देते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके प्रोडक्ट की या सर्विस की डिटेल है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। मैं एज इट इज़ जो है हमारा जो नेम है इसका वही डाल रही हूँ। कंट्री यहाँ पर आप डाल दीजिए, ठीक है। एंड उसके अलावा कुछ और फील्ड्स आ रही हैं, जैसे लिंक आ रहा है तो यहाँ पर जो भी हमारा फॉर्म का लिंक है वो मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगी। आइटम का कोड अगर कोई है तो वो आप यहाँ पर डाल के और इसको सेव कर देंगे, ठीक है। तो ये जो पहला हमारा प्रोडक्ट है ये यहाँ पर ऐड हो गया है। अब जैसे मैंने यहाँ पर ये ऐड किया, ऐसे ही मैं एक और कोर्स ऐड कर देती हूँ यहाँ पर। जैसे ये एथिकल हैकिंग का हमने डाला वैसे ही हमने Digital Marketing का कोर्स भी डाल देते हैं, ठीक है। इसका प्राइस भी मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ, डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाएगा, उसी के साथ में कंट्री डाल देते हैं और ये हमने दूसरा भी हमारा प्रोडक्ट जो है ऐड कर लिया है। इसी तरह से आपकी अभी जैसे मैंने ये एक सर्विस ऐड की है, ऐसे ही आप चाहें तो अपने और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स वगैरह जो हैं वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो और इवन इनके जो लिंक्स हैं वो भी आप शेयर कर सकते हो। कोई पर्सन इस पर क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट आपके जो ये कैटलॉग्स हैं, आपके जो ये प्रोडक्ट्स हैं, यहीं पर ही लैंड करेगा, ठीक है। और सिर्फ ये दो ही नहीं, कई सारे जो आप कैटलॉग्स हैं यहाँ पर ऐड कर सकते हो। आप इसमें अपना ब्रोशर डाल सकते हो, अपना मेन्यू डाल सकते हो, अपने कुछ जो ऐसे प्रोडक्ट्स की जो फोटोज हैं वो डाल सकते हो और एक प्रोडक्ट में आप बहुत सारी फोटोज डाल सकते हो। आपने कभी नोटिस किया है कि जब आप व्हाट्सएप पर किसी बिजनेस को मैसेज करते हो तो उनका एक रिप्लाई आता है कि thank you for contacting us, we will get back to you shortly, या फिर कुछ इस तरह का मैसेज कि अभी वो रिप्लाई देने में अनेबल हैं और इनका रिप्लाई बहुत ही जल्दी आपको मिलेगा या फिर बहुत ही जल्दी वो आपको मैसेज करेंगे। तो इस तरह के ये जो प्री सेट मैसेजेस होते हैं इन्हें हम कहते हैं अवे मैसेजेस। यानी जब आपके कस्टमर का, आपके क्लाइंट का आपके पास मैसेज आए और उस टाइम आप रिप्लाई करने के लिए अवेलेबल नहीं है तो एक ऑटोमेटेड मैसेज उन तक पहुंच जाए जिसे उन्हें लगे कि हाँ मैसेज सही जगह गया है और ये पर्सन हमें बहुत ही जल्दी कांटेक्ट करेगा। तो इस तरह के मैसेजेस को हम कहते हैं अवे मैसेजेस। तो आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आप व्हाट्सएप पर
अवे मैसेजेस ऑटोमेटिकली सेट कर सकते हो, जिससे आपके customers के साथ आपका एंगेजमेंट बहुत ही ज्यादा सिंप्लीफाई हो जाए। सो, चलिए चलते हैं WhatsApp Business ऐप पर और देखते हैं कि कैसे हम जो है ये अवे मैसेजेस सेट कर सकते हैं। तो आपको आ जाना है अपने WhatsApp Business पर। यहाँ पर ये जो थ्री डॉट्स है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर क्लिक करोगे सेटिंग्स पर। जैसे ही आप सेटिंग्स पर जाओगे यहाँ पर आपको बिजनेस टूल्स का ऑप्शन मिलेगा। ये जो बिजनेस टूल्स का ऑप्शन है ये इन्हीं थ्री डॉट से आप इन बिजनेस टूल्स पर भी जा सकते हो या फिर सेटिंग्स में भी जा सकते हो, आपकी मर्जी है। देन उसके बाद में यहाँ पर अगर आप स्क्रॉल डाउन करते हो, यहाँ पर आपको मैसेजिंग वाले सेक्शन में आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। तीनों को ही हम अच्छे से समझेंगे। First is greeting message, second is away message and fourth is quick replies. तो सबसे पहले अवे मैसेज की बात कर लेते हैं। तो जैसे ही आप अवे मैसेज पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर एक ऑटोमेटिकली रिप्लाई ये मैसेज है जो कि आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट डाल सकते हो। तो हम यही करते हैं। तो सेंड अवे मैसेज को पहले तो इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद में अब आप अपना जो मैसेज है उसको आप एडिट कर सकते हो। वैसे यहाँ पर ऑलरेडी जो डिफॉल्ट मैसेज है वो यहाँ पर फिक्स्ड है, that is thank you for your message, we are unavailable right now but will respond as soon as possible. ठीक है, तो इसको आप जो है थोड़ा सा एडिट कर सकते हो, जैसे कि thank you for your message something, इस तरह से मैं इसको थोड़ा सा एडिट कर देती हूँ अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग कि thank you for contacting WsCube Tech. ठीक है, ये मैंने कर दिया। We are unavailable right now but will respond as soon as possible. ठीक है, for more information visit our website W W W dot W S cube tech dot com. ठीक है, मैंने इसको थोड़ा सा कस्टमाइज कर दिया है कि thank you for contacting WsCube Tech, जिससे आगे वाले को पता चल जाए कि जिसको उसने मैसेज किया है वो WsCube Tech है। ठीक है, and we are unavailable right now but will respond as soon as possible. या फिर आप इसमें एक टाइम पीरियड डाल सकते हो कि we will respond within two hours या फिर समथिंग लाइक that. उसी के साथ में आप डाल सकते हो आपके वर्किंग आवर्स डाल सकते हो, जैसे कि आप ऐसा भी डाल सकते हो कि we are unavailable right now but we will be active at six A M in the morning, something like that, अगर आपके कुछ ऐसे वर्किंग आवर्स हैं। उसी के साथ में मैंने यहाँ पर इन्फॉर्मेशन भी डाल दी कि for more information visit our website W W dot W S cube tech dot com. ठीक है, ये करके मैं यहाँ पर ओके कर देती हूँ। तो इस तरह से भी आप अपना मैसेज जो है कस्टमाइज कर सकते हो। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है दैट इज शेड्यूल. शेड्यूल आपको कब करना है, मतलब कि शेड्यूल जो है ये ऑलवेज सेंड। ऑलवेज सेंड का मतलब है जैसे ही जब भी आपका व्हाट्सएप ऑन नहीं है, मतलब अगर आपने अपना WhatsApp Business ऐप ऑन नहीं कर रखा तो हर एक पर्सन को ये सेंड हो जाएगा जिसने भी आपको मैसेज किया है। या फिर कस्टम शेड्यूल आप कर सकते हो कि जैसे कि अगर मान लो कि 10 बजे मेरा ऑफिस ओपन होता है, 10 बजे मेरी जो कस्टमर सपोर्ट टीम है वो आती है, तो 10 बजे से लेकर 6 बजे तक वो लोग रहते हैं। तो 10 बजे से लेकर 6 बजे तक वाले टाइम को छोड़ के मैं बाकी सारे टाइम ये अवे मैसेज जो है इनेबल कर सकती हूँ। तो कोई पर्टिकुलर डेट आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर आप आउटसाइड ऑफ बिजनेस आवर्स, जैसे कि मैंने आपको बोला कि ये आपको सेट करना है, बट इसके लिए पहले आपको अपने जो वर्किंग आवर्स हैं उनको सेट करना पड़ेगा। तो ये ऑप्शन भी आप रख सकते हो या फिर ऑलवेज सेंड भी आप रख सकते हो, ठीक है। तो एक बार तो मैं इसको सेव कर देती हूँ और जल्दी से हम अपने जो वर्किंग आवर्स हैं वो सेट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको बिजनेस प्रोफाइल पर अपना जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में आपको अपने बिजनेस आवर्स जो हैं वो सेट करने हैं, ठीक है। तो ओपन फॉर सेलेक्टेड आवर्स, ठीक है, तो हम कर देते हैं इस तरह से, जैसे कि मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक से लेकर सिक्स ओ क्लॉक तक वी आर अवेलेबल। आप इसको सेट भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। संडे को we are not available, Friday and Saturday को भी वी आर अवेलेबल. तो आप इसको टोटली अपने आवर्स के अकॉर्डिंग, अपने वर्किंग आवर्स के अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। तो अब क्योंकि ये हमारा वर्किंग आवर्स सेट हो चुका है, तो अब हमारा जो अवे मैसेजेस हैं उसमें ये जो शेड्यूल वाला ऑप्शन है इसके अंदर आउटसाइड ऑफ बिजनेस आवर्स की अगर बिजनेस आवर्स के अलावा अगर कोई मुझे मैसेज कर रहा है तो ये अवे मैसेज जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर सेट कर दिया है। जैसे ये अवे मैसेजेस हैं वैसे ही ये ग्रीटिंग मैसेज है। इसके अंदर अगर किसी पर्सन ने एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में पहली बार आपको मैसेज किया है तो उसे ये पर्टिकुलर मैसेज जाएगा। जैसे कि मान लो अगर मैंने WsCube Tech को मैसेज किया और लेट्स से कि अगर मैंने टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर 14 डेज सेलेक्ट कर रखी है या फिर लेट्स से एक वीक सेलेक्ट कर रखी है, तो उस पूरे वीक में ये मैसेज मुझे दोबारा नहीं जाएगा, चाहे मैं कितनी बार भी उनको मैसेज करूँ। लेकिन जैसे ही नेक्स्ट वीक चालू होगा, नेक्स्ट वीक अगर मैं उनको मैसेज करूंगी तो ये ग्रीटिंग मैसेज मुझे मिल जाएगा। तो ये ग्रीटिंग मैसेज जो है आप इनेबल कर सकते हो। अब यहाँ पर ये जो टाइम पीरियड है ये 14 डेज का दिया हुआ है और इस मैसेज को भी आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे thank you for contacting WsCube Tech, please let us know how we can help you. तो इस तरह से ये जो मैसेज है यहाँ पर आया हुआ है। अब रेसिपेंट्स इसके कौन है, एवरीवन या फिर जो आपके एड्रेस बुक में नहीं है, इस तरह से भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो एक बार के लिए मैं इसको एवरीवन जो है सेलेक्ट कर देती हूँ, ठीक है, और इसको जो है हम इसको सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद में यहाँ पर ये क्विक रिप्लाईज भी हैं जिनकी मैं आगे आने वाली वीडियोस में बात करूंगी कि कैसे आप क्विक रिप्लाईज जो हैं एक तरह से अपना चैट बोर्ड बना सकते हो बिना किसी एपीआई को यूज करके। तो इसकी भी मैं अलग से आपके लिए वीडियो लेकर आऊंगी। तो इस तरह से आप ये जो अवे मैसेजेस हैं ये आप भेज सकते हो। अब एक काम करते हैं, क्विकली मैं अपने दूसरे फोन से मैसेज करके WsCube Tech को इस नंबर पर चेक कर लेती हूँ कि क्या ये जो अवे मैसेजेस हैं या फिर ये जो ग्रीटिंग मैसेजेस हैं मुझे रिसीव हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और जिसका स्क्रीनशॉट मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे ही मैंने WsCube Tech के नंबर पर हेलो मैसेज किया या फिर कोई भी मैसेज किया तो मुझे ग्रीटिंग मैसेज भी रिसीव हुआ एज वेल एज मुझे एक अवे मैसेज भी रिसीव हुआ जो कि मैंने सेट कर रखा था। तो इसी तरह से आप अपने जो whatsapp business है उसके लिए एक away message as well as एक ग्रीटिंग मैसेज जो है वो सेट कर सकते हो।
अब आप यहाँ पर सिचुएशन समझिए कि आपका बिजनेस ग्रो कर रहा है, डेली आपके पास हज़ारों जो क्लाइंट्स हैं, customers हैं, उनके मैसेजेस आ रहे हैं। तो ऐसे में बहुत सारे जो ऐसे customers होंगे जिनके जो क्वेश्चंस होंगे वो रिपीटेटेड होंगे, यानी बहुत सारे लोग एक ही जैसी बात कर रहे होंगे, किसी चीज़ का प्राइस पूछ रहे होंगे या आपसे डिलीवरी के बारे में पूछ रहे होंगे, शिपमेंट चार्जेस के बारे में पूछ रहे होंगे, मतलब कुछ उनके कॉमन क्वेश्चन होंगे। तो ऐसे में जब इतने सारे हमारे पास customers हैं तो WhatsApp business पर हम क्विक रिप्लाई सेट कर सकते हैं, जिससे कि एक ही क्लिक से हम उनके रिलेवेंट क्वेश्चन का रिप्लाई उन्हें बहुत ही क्विकली दे सकते हैं। तो इसके लिए आपको पहले कुछ क्विक रिप्लाई सेट करने होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि कैसे आप WhatsApp business पर क्विक रिप्लाई सेट कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से उठाइए अपना phone and WhatsApp business open करते हैं। तो WhatsApp business पर हम आ चुके हैं। यहाँ पर आपको इन थ्री डॉट्स पर करना है क्लिक और यहाँ से आपको जाना है बिजनेस टूल्स पर। जैसे ही आप बिजनेस टूल्स पर जाओगे, आप मैसेजिंग वाले ऑप्शन में देखोगे तो यहाँ पर ये क्विक रिप्लाईज का ऑप्शन है। क्विक रिप्लाईज पर हम सेलेक्ट करेंगे तो अब यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो है ऑप्शन मिल जाएंगे कि आप कैसे क्विक रिप्लाईज जो है शेयर कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे कि एक एग्जांपल यहाँ पर ऑलरेडी सेट है, जैसे कि अगर आपको किसी ने thanks reply दिया है, ठीक है, तो आप उसको ये रिप्लाई करेंगे that is thank you for your business, we look forward to working with you again, ठीक है, इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है। अब मैं एक आपको ऐड करके बता देती हूँ, ऐसे हम कई सारे जो हैं क्विक रिप्लाई सेट कर सकते हैं। आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग इनको जो है सेट कर सकते हो। तो अब यहाँ पर एक कोई ऐसा वर्ड जो कि आपके जो पर्सन है उसके मैसेज में होगा, तो आप उसको क्या रिप्लाई दोगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी पर्सन ने अगर आपसे डिलीवरी चार्जेस के बारे में पूछा है, ठीक है, let's say अगर किसी पर्सन ने आपसे पूछा है डिलीवरी चार्जेस के बारे में, ठीक है, या फिर let's say delivery के बारे में पूछा है, तो मैंने यहाँ पर डिलीवरी लिख दिया। अब रिप्लाई क्या होगा, जब भी रिप्लाई डिलीवरी की मैं बात कर रही हूँ तो कुछ मैं ऐसा कस्टम रिप्लाई जो है मैं शेयर कर देती हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक कस्टम मैसेज शेयर कर दिया, that is we deliver all over India and delivery charges will be calculated once you place the order depending on your area, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक कस्टम मैसेज डाल दिया है कि कोई भी पर्सन अगर डिलीवरी से रिलेटेड कुछ भी पूछता है, ठीक है, तो उसका जो है आ, क्या मैसेज आना चाहिए। अब देखो डिलीवरी से रिलेटेड एक तो ये मैसेज आ सकता है कि डिलीवरी चार्जेस क्या हैं, डिलीवरी क्या आप पूरे इंडिया में करते हो, कहाँ कहाँ डिलीवरी करते हो, ठीक है। उसी के साथ में डिलीवरी से रिलेटेड ये क्वेश्चन आ सकता है कि कितने टाइम लगेगा डिलीवरी में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वो भी इसमें ऐड कर देती हूँ, ठीक है। तो मैंने इसको थोड़ा सा कस्टमाइज कर दिया, that is we need five to fifteen days to deliver your order, and उसके बाद में जो मैंने लिखा है डिलीवरी चार्जेस से रिलेटेड वो आ गया और इसको हम सेव कर देते हैं, ठीक है। Don't worry, ये जो सारी चीज़ें मैं कर रही हूँ ना, इसका मैं प्रूफ भी आपको दिखाऊंगी कि कैसे ये काम करता है, ठीक है।
अब यहाँ पर एक और मैं ऐड कर देती हूँ, जैसे कि और हमारा कस्टमर जो है हमसे पूछ सकता है लेट्स से रिटर्न के बारे में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऐसे रिटर्न वाला जो चीज़ है उसके बारे में ऐड कर देती हूँ, ठीक है। सो अब इसका भी कुछ रिप्लाई मैसेज जो है मैं सेट कर देती हूँ, ठीक है। तो मैंने इस तरह से मैसेज डाल दिया है, returns and exchanges can only be done if you receive a defective product, ठीक है। और मैंने साथ में ऐड कर दिया you can contact us for any further assistance, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर सेव कर देती हूँ, ठीक है। अब ऐसे जैसे ये मैंने ये कुछ क्विक रिप्लाई सेट किए हैं, आप अपने बिजनेस से रिलेटेड, अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड, अपने रिक्वायरमेंट से रिलेटेड आप कितने भी यहाँ पर जो है क्विक रिप्लाई सेट कर सकते हैं। इसमें कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। इवन आप एक से ज़्यादा जो है वर्ड्स भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं इस तरह से, मतलब जैसे डिलीवरी हो गया या फिर लेट्स से किसी पर्सन ने शिपमेंट से रिलेटेड पूछा है तो उसको भी मैं इस तरह से लगा सकती हूँ, ठीक है। जैसे डिलीवरी या फिर शिपमेंट से रिलेटेड, रिटर्न है तो रिटर्न या फिर एक्सचेंज से रिलेटेड किसी ने कोई क्वेरी की है, ठीक है, तो इसको मैंने सेव कर दिया। अब मैंने जैसे ये डिलीवरी रिलेटेड यहाँ पर डाला है, वहीं अगर कोई शिपमेंट से रिलेटेड पूछता है तो उससे रिलेटेड भी मैं सेम ही मैसेज जो है मैंने पहले वाले मैसेज से कॉपी कर लिया है, उसी को ही मैं पेस्ट कर देती हूँ, ठीक है। ये मैंने पेस्ट कर दिया, इसको सेव कर देते हैं। वैसे ही रिटर्न के लिए जो मैसेज है इसी को ही मैं कॉपी कर लेती हूँ, एज वेल एज इसी को ही मैं एक्सचेंज के लिए डाल देती हूँ, ठीक है, कि मतलब अगर कोई एक्सचेंज से रिलेटेड पूछे तो भी उसको यही सेम मैसेज जाना चाहिए जो कि मैंने रिटर्न के लिए सेट किया है। तो इसको जल्दी से हम सेव कर देते हैं, ठीक है। अब ये हमारे जो क्विक रिप्लाईज हैं वो सेट हो चुके हैं। अब एक काम करती हूँ, मैं अपना फ़ोन उठाती हूँ, इसी सेम पर जो हमारा मैसेज है वो देखते हैं क्या ऑटोमेट होता है या नहीं होता है, तो देखते हैं इसको। तो अब जैसे मैंने अपने एक फ़ोन से जो है यहाँ पर जैसे शिपमेंट रिलेटेड कुछ पूछा है या फिर जस्ट लाइक कि कोई भी हमें मैसेज आया है, तो अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि ये जो यहाँ पर अटैचमेंट वाला ऑप्शन है इसके अंदर हमारे क्विक रिप्लाईज हैं, ठीक है। क्विक रिप्लाईज अगर आपको बहुत ही ईजिली एक्सेस करना है तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप ये हैश का बटन यहाँ पर डालेंगे तो भी आपको ये ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि शिपमेंट से रिलेटेड यहाँ पर ऑप्शन है तो इसको क्लिक किया और दैट्स इट, ठीक है। तो ऐसे काम जो है बहुत आसान हो गया, हर बार आपको ये बड़ा सा मैसेज लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस तरह से अब let's say if I talked about return about something, जैसे कि मैसेज आया I want to return my order या फिर रिटर्न से रिलेटेड, एक्सचेंज से रिलेटेड, तो इसके लिए भी हमें सेम ये हम लगाएंगे हैश और रिटर्न से रिलेटेड जो हमारा मैसेज था वो हमने एक ही क्लिक में, मतलब लाइक दो ही सेकंड में हमने यहाँ पर भेज दिया है। तो क्विक रिप्लाई से ये फायदा होता है कि कुछ रिप्लाईज आपने सेट कर रखे हैं तो आपके साथ जो कस्टमर है उसको बहुत ही क्विकली जो है आंसर्स मिलते हैं, और इतने सारे जब आपको डेली के बहुत सारे लोग कॉन्टेक्ट कर रहे हैं तो ऐसे में आपका काम भी यहाँ पर आसान हो जाता है।
कई बार कोई मार्केटिंग मैसेज या फिर कोई प्रमोशनल मैसेज आपको अपने यूजर्स को, अपने कस्टमर्स को भेजना होता है, तो ऐसे में एक-एक पर्सन को मैसेज फॉरवर्ड करना, उनको सेंड करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसी के लिए WhatsApp Business पर आपको मिलता है एक अमेजिंग फीचर जिसका नाम है ब्रॉडकास्ट मैसेजेस। इसमें आप एक साथ अपने सारे कस्टमर्स को मैसेज कर सकते हैं और अपने टाइम को काफ़ी ज़्यादा बचा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं WhatsApp Business पर और इस फीचर को यूज़ करते हैं। तो देखिए ये हम आ चुके हैं हमारे WhatsApp Business पर, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
अब आपको यहाँ पर करना क्या है, अब आपको जाना है चैट्स वाले ऑप्शन में। चैट्स वाले ऑप्शन में जाने के बाद में ये थ्री डॉट्स पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा न्यू ब्रॉडकास्ट का। अब ब्रॉडकास्ट का मतलब होता है, जैसे नाम से पता चल रहा है कि ब्रॉड मतलब बहुत सारे लोगों को एक साथ ही मैसेजेस करना, ठीक है। ये ऑप्शन जो है आपको नॉर्मल व्हाट्सएप में भी मिलता है, लेकिन whatsapp business में हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं ये आप जानेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए जितने भी हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं, यानी जितने भी हमारे वो कॉन्टेक्ट्स हैं जो कि व्हाट्सएप पर अवेलेबल हैं, जो व्हाट्सएप यूज करते हैं, ऑब्वियसली बात है whatsapp business से आप उन्हीं लोगों को टारगेट कर पाओगे। तो अब आपको ये सारे लोग जो हैं इनको इस तरह से एक एक करके सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में अब यहाँ पर एक तरह से यूं समझ लो एक अलग से चैट बन जाएगी। अब एक चीज यहाँ पर मैं आपको डिफरेंस जो है आप लोगों का क्लियर कर देती हूँ कि एक व्हाट्सएप ग्रुप में और एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में क्या डिफरेंस होता है। व्हाट्सएप ग्रुप में एक ग्रुप में आप सब जुड़ जाते हो, उस ग्रुप के सभी मेंबर्स होते हैं, तो उसमें जब आप कोई मैसेज करते हो तो उस वो ग्रुप में जाएगा, इंडिविजुअली सबको मैसेज नहीं जाता है, एक ग्रुप क्रिएट हो जाता है, जैसे टीम ग्रुप हो गया। और ऐसे में जितने भी जो बाकी सारे लोग हैं वो ये देख सकते हैं कि उस ग्रुप में और कौन-कौन एडेड है, कितने लोग एडेड हैं, क्या मैसेज आया, मतलब सारे ही लोग वहां पर देख सकते हैं। लेकिन अगर मैं ब्रॉडकास्ट लिस्ट की बात करूं तो ये आपके लिए तो एक चैट की तरह ही शो होगा, आपके लिए तो एक ग्रुप की तरह ही शो होगा, लेकिन जितने भी मेंबर्स आप इसमें ऐड करोगे इस लिस्ट के अंदर उन सबको इंडिविजुअली मैसेज आएगा। मतलब उनको ये भी नहीं पता चलेगा कि आपने ब्रॉडकास्ट किया है या फिर नॉर्मल मैसेज किया है। उनको एक नॉर्मल मैसेज की तरह ही उनको आपका प्रमोशनल मैसेज या मार्केटिंग मैसेज जाएगा। और ऐसे में वो एक दूसरे की, मतलब जैसे मान लीजिए अब जैसे हरमीत मैंने यहाँ पर ऐड किया है खुद को और किसी दूसरे पर्सन को ऐड किया है, तो ये दोनों एक दूसरे की इन्फॉर्मेशन नहीं देख पाएंगे। इनको ये भी नहीं पता चलेगा कि मेरे साथ साथ इस पर्सन को भी ये मैसेज भेजा गया है। मतलब बिल्कुल एकदम नॉर्मली आप किसी इंडिविजुअल को मैसेज करते हो वैसे ही आगे मैसेज आपका आगे तक जाएगा। तो हमने ये जितने भी लोगों को आपको सेलेक्ट करना है आप कर लीजिए। अब इसमें आप फिल्टर आउट भी कर सकते हैं। जैसे मान लो अगर आप कोई, जैसे मैं एग्जाम्पल लेती हूँ WsCube Tech का, तो WsCube Tech में अगर Digital Marketing से रिलेटेड हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी इंटरेस्टेड लोग हैं, उनको हमें मैसेज करना है तो हम उन्हीं को ही सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ये सेलेक्ट करने के बाद में फिर हम ये राइट बटन पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर इस तरह से ये ग्रुप टाइप बन गया है, ठीक है। तो अब मैं आपको जैसे मैसेज यहाँ पर एक करती हूँ, जैसे हेलो, ठीक है, ये मैंने मैसेज यहाँ पर टाइप किया है, ठीक है। अब ये जो हेलो गया है ये भले ही यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये तीन लोगों को मैंने भेजा है, लेकिन जो जो भी लोग हैं, अब जैसे मैं अगर अपना फोन उठा के देखती हूँ तो मेरे फोन में ये बिल्कुल इंडिविजुअल मैसेज आया होगा। और यहाँ पर आप कोई इमेजेस भी भेज सकते हैं, बिल्कुल मतलब आपके लिए तो बहुत ही फीजिबल हो गया कि एक ही जगह पर आप सबको मैसेज कर पा रहे हो, लेकिन बाकी सारे लोगों को इंडिविजुअली मैसेजेस ही जाएंगे। उसी के साथ ही ये जो आपका ब्रॉडकास्ट लिस्ट है इसका आप नाम भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो अभी तो ये सिर्फ अनटाइटल लिस्ट आ रहा है, लेकिन अगर आप इसका नाम चेंज करना चाहते हो तो इस थ्री डॉट्स पर क्लिक करोगे, चेंज ब्रॉडकास्ट लिस्ट नेम पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आप लिख सकते हो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि Digital Marketing जोधपुर स्टूडेंट्स, ठीक है, तो मैंने ये ब्रॉडकास्ट लिस्ट है, इसका नाम बना दिया है। ठीक है, उसके अलावा ये सारे लोग यहाँ पर एडेड हैं, आप चाहो तो इनको रिमूव भी कर सकते हो, इनको पर्सनली मैसेज भी कर सकते हो। इस पूरी ब्रॉडकास्ट लिस्ट को आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। और इस ब्रॉडकास्ट लिस्ट को इजीली ढूंढने के लिए आप इस ब्रॉडकास्ट लिस्ट को ये लेबल भी यहाँ पर लगा सकते हो, जैसे कि new customers, new order, pending payments, paid, order complete. जैसे मान लो आपने एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना ली और उसको आपने लेबल कर दिया पेंडिंग पेमेंट्स वाला, तो आपको याद रहेगा कि हाँ ये वाली जो ब्रॉडकास्ट लिस्ट है ये उन लोगों के लिए जिनके पास मेरा पेमेंट जो है पेंडिंग है, तो आप उनको एक रिमाइंडर मैसेज डाल सकते हो। ठीक है, तो एक मैसेज आप डालोगे लेकिन वो उस ब्रॉडकास्ट लिस्ट के जितने भी मेंबर, जितने भी कॉन्टेक्ट्स आपने ऐड किए हैं उन सब तक जाएगा इंडिविजुअली। और जैसे कि अब ये हमारी एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट बन चुकी है, आप एक से ज़्यादा भी ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना सकते हो। जैसे अगर मैं कोई नई ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाना चाहती हूँ और उसमें लेट्स से कि जैसे इन दो लोगों को ऐड करना चाहती हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक नई ब्रॉडकास्ट लिस्ट बन गई। ठीक है, वापस से मैं चैट बॉक्स में आऊँगी तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये दो ब्रॉडकास्ट लिस्ट बन चुकी है। ऐसे ही आप अनलिमिटेड कितनी भी ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना सकते हो। अब यहाँ पर बस आपको एक चीज़ याद रखनी है, एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में अभी करंटली 256 कॉन्टेक्ट्स को ही आप एक बार में ऐड कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि 256 से भी ज्यादा हमारे कॉन्टेक्ट्स हो रहे हैं, तो आप दो ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना लो सेम नाम की, 1 एंड 2 नंबर डाल के। ठीक है, तो इस तरह से आप अपना मैनेज कर सकते हो। अगर आपकी है एक वर्डप्रेस वेबसाइट और आप अपनी ऑडियंस को लेकर आना चाहते हो व्हाट्सएप पर, यानी जब भी कोई आपसे बात करना चाहे, कुछ भी आपसे पूछना चाहे, तो एक ही क्लिक से वो आपको व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर पाए। इसके लिए उनको आपका नंबर सेव करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उनको एक बटन पर क्लिक करना है और वो आपसे कांटेक्ट कर पाएंगे ओवर व्हाट्सएप। तो इसके लिए कैसे अपनी वेबसाइट में चेंजेस करने हैं, कैसे अपने व्हाट्सएप चैट को या फिर whatsapp business को अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल करना है, वो बटन ऐड करना है, ये सारी चीजें हम इस एक वीडियो में समझेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम ये देखेंगे कि वर्डप्रेस वेबसाइट पर कैसे आप व्हाट्सएप बटन लगा सकते हो, व्हाट्सएप चैट बटन लगा सकते हो, जिससे यूजर आए और आपसे बात करने के लिए उस एक बटन पे क्लिक करे और वहीं से ही वो रीडायरेक्ट हो जाए व्हाट्सएप पर, या तो उसके फोन में व्हाट्सएप खुल जाए या वेब पे व्हाट्सएप खुल जाए और वो आपसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर पाए। क्योंकि व्हाट्सएप पर बात करना, व्हाट्सएप पर एंगेजमेंट करना कंपेरेटिवली किसी और प्लेटफॉर्म के काफी आसान होता है, क्योंकि आज के टाइम में हर एक पर्सन व्हाट्सएप से बहुत ज्यादा फ्रेंडली है। इससे पहले कि हम ये प्रोसेस देखें, whatsapp business का कंप्लीट कोर्स चल रहा है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। सारी वीडियोस देखो, एक भी मिस मत करना। तो चलिए सबसे पहले हम आ जाते हैं वर्डप्रेस वेबसाइट पर। ये एक डमी वेबसाइट है और अब इस वेबसाइट के ऊपर आपको एक बहुत ही सिंपल सा प्लगइन जो है इंस्टॉल करना है। लेकिन प्लगइन इंस्टॉल करने से पहले मेक श्योर करें कि आपका व्हाट्सएप बिजनेस हो। अब जो मैं आपको चीज़ बताने वाली हूँ, जो मैं प्लगइन आपको बताने वाली हूँ, उसके लिए ज़रूरी नहीं है आपका whatsapp business ही हो। अगर आपका नॉर्मल भी व्हाट्सएप मैसेंजर भी है तो भी आप उसमें आप बस अपना फ़ोन नंबर ऐड करके और जो है आप ये व्हाट्सएप बटन अपनी वेबसाइट पर क्रिएट कर सकते हैं। तो है ना अमेजिंग चीज़। वैसे अगर वर्डप्रेस पर वेबसाइट नहीं है, अगर आपकी कोडिंग की वेबसाइट है तो एपीआई के थ्रू एक जो है लिंक वहां पर लगता है चैट के लिए, ठीक है। लेकिन वर्डप्रेस में चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं एंड वर्डप्रेस का भी कंप्लीट कोर्स आप लोगों के लिए एकदम फ्री में अवेलेबल है, जिसका भी आई मेक श्योर कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाए, ठीक है। तो अब आपको करना है कि आपको एक बड़ा ही सिंपल सा, बहुत ही छोटा सा प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है। तो हम प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू करेंगे और एक प्लगइन को हम इंस्टॉल करेंगे। इस प्लगइन का नाम है क्लिक टू चैट। तो जब आप यहाँ पर टाइप करेंगे क्लिक टू चैट तो आपको दो ऑप्शन यहाँ पर मिलेंगे प्लगइन के। One is this click to chat app and one is this click to chat Holy Themes. तो आपको ये जो सेकंड वाला है that is click to chat by Holy Themes, ये जो है आपको ये वाला प्लगइन इंस्टॉल करना है। अराउंड फोर लाख से ज़्यादा इसकी इंस्टॉलेशन है, तो एक बार इसको ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। इसको डाउनलोड करके आपको एक्टिव कर लेना है। ये करने के बाद में अब आप क्या करेंगे, इसकी सेटिंग्स पर जाएंगे। तो आपको जाना है अपने इंस्टॉल्ड प्लगइन्स में, यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है प्लगइन, यहाँ आप देख सकते हो। अब आपको क्लिक करना है यहाँ पर सेटिंग्स पे, ठीक है। सेटिंग्स पर आप क्लिक करने के बाद में अब ये बहुत ही ज़्यादा आसान है इसको इंस्टॉल करना, इसको यूज़ करना। तो अब आपको अपना व्हाट्सएप नंबर डालना है। अब व्हाट्सएप चाहे आपका नॉर्मल व्हाट्सएप हो, चाहे आपका whatsapp business वाला नंबर हो, दोनों ही केस में जो है ये काम करेगा। तो मैं यहाँ पर अपना whatsapp business नंबर डाल देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने अपना whatsapp business नंबर डाल दिया है। उसके बाद में प्री फिल्ड मैसेज, प्री फिल्ड का मतलब होता है कि जैसे ही कोई पर्सन जब इस पर क्लिक करेगा तो फर्स्ट मैसेज बाय डिफॉल्ट वहां पर आ जाएगा कि वो क्या भेजना चाहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने एक प्री फिल्ड मैसेज डाल दिया। आप सिर्फ हेलो भी रख सकते हैं या फिर आप कोई भी जो भी आपके बिजनेस से रिलेटेड आप एक मैसेज डाल सकते हैं जो आपको लगता है कि यूजर सबसे पहले यही, ठीक है। उसके अलावा कॉल टू एक्शन आप क्या डालना चाहते हो, जैसे व्हाट्सएप एस डाल सकते हो आप, या फिर आप इस तरह से डाल सकते हो भाई contact us on WhatsApp, contact us on WhatsApp, ठीक है। तो ये मैंने कॉल टू एक्शन डाल दिया। आप कॉल टू एक्शन कुछ भी रख सकते हो जो वहां पर एक्चुअली विजिबल होगा। उसी के बाद में किस तरह से आप इसको शो करना चाहते हो, तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टाइल्स दिए हुए हैं। तो अभी मैं कोई भी रैंडमली यहाँ से स्टाइल चूज कर रही हूँ, जैसे कि स्टाइल टू, स्टाइल थ्री। एक बार आप इनको एक बार पुट करके और लगाकर देख सकते हैं अपने पेज पर कि ये किस तरह से दिख रहा है, फिर इसके इसके अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। उसी के साथ ही अगर आपको खुद का कोई स्टाइल बनाना है, डिजाइन बनाना है कि कैसे वहां पर वो बटन दिखे, तो आप यहाँ पर देखो इसको ओपन करोगे, इधर ऑप्शन है क्लिक टू चैट कस्टमाइज, तो यहाँ पर आप चूज कर सकते हो कलर उसका क्या होना चाहिए, उसका कितने इमेज पिक्सल की इमेज वहां पर लगनी चाहिए, सारी चीजें आप कर सकते हो, ठीक है।
उसी के साथ में यहाँ पर पोजीशन कहाँ पर होगी इसकी, तो वो आप कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेटिंग्स रख रही हूँ, जो भी डिफ़ॉल्ट है लाइक बॉटम से 15 पिक्सल एंड राइट से 15 पिक्सल। अब आपको थोड़ा सा लेफ्ट राइट करना है तो आप इनको यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। उसी के साथ ही जब ये ओपन हो, क्योंकि अल्टीमेटली ये एक यूआरएल बन जाएगा, ठीक है, तो यूआरएल क्या न्यू टैब में खुलना चाहिए, पॉपअप होना चाहिए या फिर सेम टैब में खुलना चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं क्या करती हूँ, न्यू टैब में यहाँ पर डाल सकती हूँ, अदरवाइज आप पॉपअप भी बना सकते हो। यूआरएल स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, तो इस तरह से या तो W A dot M E हो सकता है या फिर वेब व्हाट्सएप हो सकता है, तो मैं अभी यही रख रही हूँ। उसी के लिए मोबाइल के लिए क्या होना चाहिए, तो मोबाइल के लिए भी मैं सेम ही रख रही हूँ, ठीक है। उसके बाद में अब यहाँ पर आता है कि कहाँ शो होगा ये बटन, तो यहाँ पर डेस्कटॉप और मोबाइल के लिए क्या सारी इमेजेस पे शो होना चाहिए, ठीक है, आ, क्या डेस्कटॉप पर नहीं शो हो, क्या मोबाइल पर शो हो, क्योंकि कई सारे ऐसे बिजनेसेस होते हैं जिसमें आपको पता है कि भाई डेस्कटॉप पर मुझे इतना ट्रैफिक नहीं आने वाला, डेस्कटॉप पर कोई भी पर्सन इस बटन को क्लिक करेगा तो ऑब्वियसली बात है उसको व्हाट्सएप वेब ओपन करना पड़ेगा, तो बहुत सारे लोग इसमें कंफर्टेबल नहीं होंगे। तो इसीलिए अगर आप चाहते हो कि भाई डेस्कटॉप पर ये बटन ना दिखे तो आप इसको हाइड कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ मोबाइल यूजर्स को ये बटन दिखेगा, ये भी आप यहाँ से टिक एंड अनटिक कर सकते हो। उसके बाद में कहाँ ये आपका पेज दिखना चाहिए, अगर आप शो ऑन ऑल पेजेस, तो आपके हेडर में या फुटर में जहां भी आप इसको ऐड करना चाहते हो वहां पर हर एक पेज पे दिखेगा। लेकिन आप चाहते हो कि नहीं भाई मेरे को सारे पेजेस पर नहीं दिखाना, तो हाइड ऑन ऑल पेजेस कर दीजिए और यहाँ से आप चूज कर सकते हो कौन से पेज पर मेरा ये जो व्हाट्सएप बटन है ये दिखना चाहिए। तो जैसे आप यहाँ से मान लो होम पेज को क्लिक कर दो, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर शो ऑन ऑल पेजेस कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग इसको कस्टमाइज कर सकते हो। ये सारे पेजेस आ गए, इन एक एक को भी, जैसे भाई आपको कॉन्टेक्ट अस पे, अबाउट अस पे, होम पे दिखाना है, बाकी और किसी पे भी नहीं दिखाना व्हाट्सएप बटन, तो ये भी आप यहाँ से कर सकते हो। सिर्फ जिन जिन पेजेस पे जाना है सबसे पहले इसको हाइड करेंगे कि सारे पेजेस पे हमें नहीं दिखाना, फिर जिस जिस पर भी ये बटन आना चाहिए उनको आप यहाँ से टिक कर सकते हो, आपके ऑलमोस्ट सारे पेजेस यहाँ पर आ जाएंगे। अब ये हमारी ई कॉमर्स वेबसाइट है तो यहाँ पर प्रोडक्ट पेजेस, शॉप पेजेस ये सारे भी आ रहे हैं, तो आप इनके अकॉर्डिंग इनको नॉट शो या फिर ग्लोबल शो कर सकते हो। तो अभी मैं सारे पेजेस पे कर रही हूँ। ये करने के बाद में अब हम क्लिक करेंगे सेव ऑन चेंजेस पे। तो अब आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर ये सेटिंग कर ली है। अब चलते हैं हम अपने वेबसाइट पर और देखते हैं कि क्या ये बटन जो है काम कर रहा है नहीं। तो मैं न्यू टैब में जो है अपनी ये वेबसाइट ओपन कर लेती हूँ। अब ये डमी वेबसाइट है बिल्कुल। तो जैसे ही मैंने वेबसाइट खोली तो ये देखिए यहाँ पर एक छोटा सा बटन आ रहा है व्हाट्सएप का, ठीक है। इस पर आप अगर टैप करोगे तो कॉन्टेक्ट अस ऑन व्हाट्सएप, ये जो अपन ने इसका टाइटल डाला था वो आ रहा है। अब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका व्हाट्सएप वेब खुल जाएगा। तो इसके बाद में कंटिन्यू टू चैट आएगा। अगर आपको व्हाट्सएप डाउनलोडेड है ऐप की तरह आपके लैपटॉप में या सिस्टम में तो, तो डायरेक्ट व्हाट्सएप खुल जाएगा, नहीं तो आपको व्हाट्सएप वेब जो है वो लॉगिन करना पड़ेगा और डायरेक्टली ये मैसेज जो मैंने नंबर यहाँ पर ऐड किया है ये नंबर पे जाएगा। लेकिन अगर कोई पर्सन फोन में ये वेबसाइट खोलता है और वो व्हाट्सएप पर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट उसका व्हाट्सएप खुल जाएगा। तो एक काम करते हैं, फोन में ये वेबसाइट खोलते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो ये देखिए फोन में मैंने वेबसाइट खोली है तो देखिए यहाँ पर ये व्हाट्सएप बटन आ रहा है और जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये मैसेज ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी ये डायरेक्ट मैसेज चला जाएगा और इस नंबर से मैं कांटेक्ट कर सकती हूँ। अभी ये नंबर जो था मेरे फोन में सेव था, लेकिन कोई भी पर्सन जब इस बटन पे जाके क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट मेरे व्हाट्सएप पे आ जाएगा, मेरा जो नंबर है उसके व्हाट्सएप पे खुल जाएगा और वो मुझे मैसेज कर पाएगा। तो without writing anything, without saving my number, वो मुझसे चैट कर सकता है, मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। उसके अलावा अगर आप ये सोच रहे हैं कि जैसे अभी यहाँ पर ये आइकन बहुत छोटा सा आ रहा है, होवर कर रहा है किसी चीज को, तो इसको भी अगर आप चेंज करना चाहते हो तो वापस आप सेम प्लगइन पे जाओगे और आप इसकी डायमेंशंस वगैरह चेंज कर सकते हो। तो ये देखिए वापस हम उस प्लगइन पे गए। प्लगइन पर जाने के बाद में ये देखिए स्टाइल था, इसको स्टाइल को भी आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं। ये करने के बाद में अगर आप इसकी जैसे आप साइज थोड़ा सा चेंज करना चाहते हो, जैसे मैंने यहाँ से ट्वेंटी कर दिया, इधर से भी ऐसे ट्वेंटी कर दिया, और अभी जो फिर इसका साइज है वो आप देखेंगे कि ये भी यहाँ से चेंज हो जाएगा। सेव चेंजेस कर देते हैं, रिफ्रेश करते हैं वेबसाइट को, तो आप देखेंगे इसका आइकन जो है वो देखिए इस तरह से चेंज हो गया है, क्योंकि मैंने स्टाइल भी चेंज कर दिया एज वेल एज साइज भी। तो यहाँ पर थोड़ा सा और कर देते हैं, लाइक मैंने थर्टी पिक्सल यहाँ से कर दिया, थर्टी पिक्सल यहाँ से कर दिया। सेव चेंजेस करेंगे, वापस से वेबसाइट पर जाके रिफ्रेश करेंगे तो ये आपका जो यहाँ पे व्हाट्सएप बटन है ये इस तरह से चेंज हो जाएगा, ठीक है। और ये अभी सारे के सारे पेजेस पर आ रहा है, कॉन्टेक्ट वाले पेज पर भी आ रहा है, as well as product pages पे भी आ रहा है। आप इसको अगर चेंज करना चाहते हो, जैसे कि मैं शो ऑन ऑल पेजेस था तो इसको मैं हाइड कर देती हूँ और हाइड करने के अलावा सिर्फ और सिर्फ इसको होम पेज पर डाल देती हूँ। ये करने के बाद मैं सेव चेंजेस करूंगी तो आप देखिएगा अब मैंने रिफ्रेश किया तो ये कॉन्टैक्ट वाला पेज है, तो देखो यहाँ से व्हाट्सएप वाला वो कॉन्टैक्ट वाला हट गया है, लेकिन होम पेज के ऊपर ये कॉन्टैक्ट वाला जो बटन है, ये जो व्हाट्सएप वाला है, ये बटन आ चुका है। तो बहुत ही अच्छा प्लगइन है, बहुत ही छोटा सा प्लगइन है, तो आप इसको यूज कर सकते हो और अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को कनेक्ट कर सकते हो अपनी व्हाट्सएप चैट से। बाकी व्हाट्सएप चैट से रिलेटेड, इस प्लगइन से रिलेटेड, वर्डप्रेस से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में हमें बताओ, हम डेफिनेटली उसका रिप्लाई करेंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने whatsapp business का एक लिंक एज वेल एज एक क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं और इस क्यूआर कोड को, इस लिंक को आप अपनी वेबसाइट्स पर, अपने पैम्पलेट्स पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पर यूज कर सकते हैं और कोई भी पर्सन इस लिंक पर क्लिक करके या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आपसे डायरेक्टली चैट कर सकता है और आप उसे आंसर कर सकते हैं whatsapp business का यूज करके। बहुत ही सिंपल सा मेथड है और कुछ ही मिनटों में आप अपना link as well as QR code जो है सेटअप कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए ये हम आ चुके हैं whatsapp business पर। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर ये चैट वाला ऑप्शन है, ये स्टेटस का, ये कॉल्स का। तो आपको ये जो स्टोर बना हुआ है यही आपका मेन होम डैशबोर्ड आप इसे कह सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद में आपको क्लिक करना है इन थ्री डॉट्स पर। थ्री डॉट्स पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है शॉर्ट लिंक का।
शॉर्ट लिंक पे आप क्लिक करेंगे एंड दैट्स इट, ये है आपका लिंक। इसे आप यहाँ से एक ही क्लिक से कॉपी कर सकते हैं और इसको आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर शेयर कर सकते हैं। जब वर्डप्रेस पर भी या फिर किसी कोडिंग वेबसाइट पर भी आप व्हाट्सएप का आइकन इंस्टॉल करते हो तो उस आइकन के एंकर टेक्स्ट के अंदर ये वाला जो लिंक है वही लगता है और तभी आपका जो व्हाट्सएप है वो इंटीग्रेट हो जाता है आपकी वेबसाइट में। इसी लिंक को आप यहाँ से एक एक क्लिक से शेयर भी कर सकते हो अपने अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, सारे सोशल नेटवर्क्स पर। और अब बारी आती है क्यूआर कोड की, तो व्यू क्यूआर कोड पे जैसे मैं क्लिक करूंगी, ये देखिए क्यूआर कोड है। आप इसका इस तरह से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इतने पार्ट को क्रॉप करके आप अपने फ्रेंड्स, फैमिली, अपने सारी ऑडियंसेस, अपने पैम्पलेट्स पर इसको प्रिंट करवा सकते हैं। उसी के साथ आपकी जो बैनर इमेजेस वगैरह बनती हैं या कहीं भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब चलो मैं इसको आपको यूज़ करना बता देती हूँ। जैसे कि मैं अपना पर्सनल मोबाइल यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर, और जैसे ही आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसको स्कैन किया। स्कैन करने के बाद में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये व्हाट्सएप यहाँ पर ऑन हो चुका है और ये देखिए ये कॉन्टेक्ट खुल चुका है। यहाँ पर मैंने इनको कोई भी कॉन्टेक्ट सेव नहीं किया, सिर्फ ये क्यूआर कोड स्कैन किया और यहाँ पर देख सकते हैं ये चैट यहाँ पर ओपन हो गया। अब मैं कोई भी मैसेज यहाँ पर कर सकती हूँ और इस तरह से ये मैसेज मुझे आ चुका है। तो बड़े ही काम की ये क्यूआर कोड वाली चीज़ है और एज वेल एज यहाँ पर जो है ये जो लिंक है ये भी बहुत ही काम का है। ये लिंक भी इसी तरह से काम करेगा जैसे कि ये क्यूआर कोड काम किया है। आप किसी भी पर्सन को ये लिंक शेयर करोगे तो वो पर्सन इस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप तक पहुंच जाएगा, आपको मैसेज करेगा। इसी लिंक को आप जैसे जब इंस्टाग्राम पर अपलोड करते हो कोई भी स्टोरीज, वहां पर आप लगा सकते हो, अपनी बायो में लगा सकते हो, जैसे कि मैं आपको अभी बता देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, जैसे मैंने इंस्टाग्राम ओपन कर दिया है, एक स्टोरी लगा देते हैं जल्दी से, ठीक है। तो स्टोरी वाला यहाँ पर ऑप्शन आ गया है और यहाँ पर ये जो इमेज बनी हुई है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखो लिंक का ऑप्शन आया हुआ है। यहाँ पर इस लिंक पर मैं ये जो व्हाट्सएप वाला जो लिंक है इसको सेट कर दूंगी। उसी के साथ में आप कस्टमाइज भी कर सकते हो इसका स्टिकर, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर देती हूँ व्हाट्सएप बस, ये मैंने कर दिया। तो ये देखिए यहाँ पर ये लिंक इजीली लग गया। अब कोई भी पर्सन इस लिंक को जब क्लिक करेगा तो उसका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा और हमारा नंबर ऊपर आ जाएगा और वो एक ही क्लिक से मैसेज भेज सकता है। तो इजंट इट अमेजिंग कि whatsapp business आपको कितनी अमेजिंग चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है। तो अगेन जैसा मैंने बोला कि व्हाट्सएप का कंप्लीट कोर्स चल रहा है, जाओ डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट देखो, सारी वीडियोस देखना और वीडियो अच्छी लगी हो या प्लेलिस्ट अच्छी लगे, कुछ भी सीखो ना तो कॉमेंट ज़रूर किया करो, हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ये जानना कि आप लोग क्या सोच रहे हैं किसी पर्टिकुलर कोर्स या वीडियो के बारे में। ओके, अब यहाँ पर दूसरी मैं आपको चीज़ बता देती हूँ कि how you can reset your link. अभी जैसे ये वाला लिंक लगा हुआ है और आप चाहते हो कि वो वाला लिंक जो पुराना वाला था यानी ये वाला जो है ये हट जाए और नया कोई लिंक आ जाए। देखो ऐसा करना मत, रीजन उसका मैं बताती हूँ, क्योंकि इस लिंक का यूज करके, इस क्यूआर कोड का यूज करके मैंने फिर जो भी मार्केटिंग की होगी, कभी भी किसी भी पर्सन के पास वो लिंक पहुंचेगा, क्यूआर कोड पहुंचेगा, तो वो क्यूआर कोड लिंक वैलिड नहीं रहेगा, यानी कोई भी उस पर क्लिक करेगा तो वो आपको मैसेज नहीं कर पाएगा। तो रीसेट हम करेंगे, इस थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और रीसेट लिंक पे क्लिक करेंगे।
रीसेट वाला बटन दबाएंगे और ये देखिए लिंक रीसेट हो गया, नया एक लिंक आ गया, as well as Q R code भी यहाँ पर रीसेट हो चुका है, नया क्यूआर कोड आ चुका है। तो अब जो पुराना वाला क्यूआर कोड था, इवन आप ट्राई कर लीजिएगा वीडियो का स्क्रीनशॉट लेके, मतलब वीडियो को बैक करके स्क्रीनशॉट लीजिएगा और उसको जब आप स्कैन करोगे तो वो आपका काम नहीं करेगा क्यूआर कोड। क्यों? क्योंकि रीसेट हो चुका है। अब जब आप हमें मैसेज करोगे तो वो क्यूआर कोड उस चीज़ के लिए वैलिड नहीं है, नया वाला क्यूआर कोड जो है आपको यूज करना पड़ेगा। उसी के साथ ही यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया हुआ है, that is message, कि जब भी कोई आपके शॉर्ट लिंक पर कोई भी आपके क्यूआर कोड को ओपन करके आए व्हाट्सएप पर, तो फर्स्ट मैसेज वो जो करें वो आप उनको कस्टमाइज करके दे सकते हो। कई बार ऐसा होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है कि hello I am interested in one of your products, ठीक है, तो इसको आप कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप लिखते हो hello I need help with, अब जैसे मैंने यहाँ पर ये मैसेज डाल दिया कि hello I need help with digital marketing course, तो जब भी कोई पर्सन हमारा ये लिंक ओपन करेगा, क्यूआर कोड ओपन करेगा, तो जैसे ही व्हाट्सएप खुलेगा तो फर्स्ट मैसेज ऑटोमेटिकली टाइप हो जाएगा। भले वो सेंड वो पर्सन अपनी मर्जी से कर सकता है, लेकिन ऑटोमेटिकली वहां पे टाइप हो जाएगा, उसको बस एंटर क्लिक करना होगा। WhatsApp Business पर आपको एक ऐसा फीचर मिलता है जिससे आप बहुत सारे customers को, बहुत सारे कॉन्टेक्ट्स को बहुत ही इजीली मैनेज करके रख सकते हैं और उस फीचर का नाम है लेबल मैसेजेस। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मैसेज लेबल्स क्या हैं, कैसे आप इन्हें अप्लाई कर सकते हैं और बेसिकली कैसे आप इसको यूज करके अपने WhatsApp Business के एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा स्मूथ कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं WhatsApp Business पर और देखते हैं कि आखिर ये मैसेज लेबल्स क्या हैं, कैसे इनको यूज करेंगे। ओके, सो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ चैट्स हैं, कुछ रैंडम चैट्स हैं और इन चैट्स को लेबल करने का एक ऑप्शन हमारे पास है। जैसे फॉर एग्जांपल ये एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट है। अब जो ये लेबलिंग है ये आप ब्रॉडकास्ट लिस्ट को भी कर सकते हो एज वेल एज चैट्स को भी कर सकते हो। जैसे मान लो ये एक चैट है, ठीक है, और फॉर एग्जाम्पल इस पर्सन के पास मेरी एक पेमेंट पेंडिंग है, ठीक है। अब ऐसा एक पर्सन तो होगा नहीं, अभी तो जैसे हमारे पास सिर्फ चार पांच चैट्स हैं, चार पांच लोग हैं, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनके पास हमारी पेमेंट पेंडिंग होगी या फिर पार्शियल पेमेंट पेंडिंग होगी। तो इस तरह की चैट्स को हम लेबल कर सकते हैं, यानी एक लेबल लगा सकते हैं कि हाँ ये वो लोग हैं जहां पर हमारी पेमेंट जो है पेंडिंग है। अब इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में, और ऐसे जितने भी लोग हैं, जैसे मान लो ये पर्सन है, ये पर्सन है, ये पर्सन है, इन सब के पास मेरी पेमेंट पेंडिंग है, ठीक है, इन दो लोगों के पास पेमेंट पेंडिंग है। तो मैंने क्या किया, ये जो ये वाला बटन आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये लेबल का, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आ रहा है कि इस पर्टिकुलर चार्ट को आप क्या नाम से लेबल करना चाहते हैं, जैसे new customer, new order, pending payment, paid या फिर ऑर्डर कंप्लीट, ठीक है। तो अभी तो मैं इसको पेंडिंग पेमेंट में लगा रही हूँ, लेकिन अगर आपको कोई और नया लेबल चाहिए तो आप न्यू लेबल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लिख देंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारी एक आईटी ट्रेनिंग कंपनी है, तो अभी ये जो चैट्स मैंने सेलेक्ट किए हैं ये वो लोग हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं इन Digital Marketing में, ठीक है, Digital Marketing में तो मैं इंटरेस्टेड इन डीएम ओके करके मैंने ये एक नया लेबल बना दिया। आप इनको सेलेक्ट कर सकते हो, इस लेबल में डाल सकते हो और इसको सेव कर सकते हो। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये देख सकते हैं ये जो चैट्स हैं जिनको मैंने सेलेक्ट किया है इनके आगे पिंक मार्क आ गया है, ठीक है। अब पिंक मार्क क्या शो करता है ये आपको याद भी नहीं रखना पड़ेगा। ये थ्री डॉट्स पर क्लिक करो, लेबल्स में जाओ और देखोगे पिंक वाला जो हमारा लेबल है वो यहाँ पर आ चुका है और मतलब ये वो दो लोग हैं जो कि डीएम में इंटरेस्टेड हैं। मैं इनको इस तरह से ओपन करूंगी और देख सकते हो ये दोनों चैट्स यहाँ पर आ गई। आप इसको यहाँ से डिलीट कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, कोई कलर चूज कर सकते हो, अगर अलग कलर कोई रखना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो और इन दोनों को ही एक साथ ही आप मैसेज भी कर सकते हो, यानी इनका जितने भी लेबल्स हैं उन सबका एक साथ एक ब्रॉडकास्ट भी बना सकते हो। तो अब ये मल्टीपल लेबल्स आ रहे हैं, तो अब आप अपनी चैट के अकॉर्डिंग, अपनी कस्टमर के अकॉर्डिंग, अच्छा जो पर्सन एक बार एक लेबल आपने उसको दे दिया है उसको आप कोई दूसरा लेबल भी दे सकते हैं। जैसे मान लो ये वाला जो पर्सन है जो Digital Marketing जोधपुर लिखा आ रहा है, ये वाला जो पर्सन है ये हमारे Digital Marketing में भी इंटरेस्टेड था और let's say कि ये एक और लेबल मैं दे रही हूँ, जैसे कि ये इंटरेस्टेड था वर्डप्रेस में भी, ठीक है। तो मैंने इसको क्या किया, इस वाले उसमें भी ऐड कर दिया। तो आप देखोगे ये जो थर्ड वाला पर्सन है ये इसके पास दो लेबल्स आ चुके हैं और अब मैं यहाँ से फाइंड आउट कर सकती हूँ इजीली कि भाई कौन से वो लोग थे जो Digital Marketing में इंटरेस्टेड थे, कौन से वो लोग थे जो कि वेब डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड थे, कौन से वो लोग थे जो कि वर्डप्रेस में इंटरेस्टेड थे एंड सो ऑन। तो इससे आपका ये जो व्हाट्सएप का मैनेजमेंट है ये काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेसिक लेकिन ऐसी चीज़ जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, वो है कि व्हाट्सएप पर कैसे अपना लास्ट सीन या फिर ऑनलाइन स्टेटस हाइड करें। देखिए, जब भी आप व्हाट्सएप पर जाते हैं, व्हाट्सएप ओपन करते हैं, तो जो भी पर्सन जिसके पास भी आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है आपके व्हाट्सएप नंबर की, वो देख सकता है कि अभी आप ऑनलाइन हैं, ऑनलाइन स्टेटस शो होगा, या फिर अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करके बाहर आ चुके हैं व्हाट्सएप ऐप से तो उस पर्सन को ये शो होगा कि कितनी देर पहले या फिर कितने बजे आपने लास्ट व्हाट्सएप खोला था। तो कई लोगों को ये चीज़ नहीं पसंद आती, कई लोग नहीं चाहते कि जितने भी हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं वो ये देख पाएँ कि हम कब ऑनलाइन हैं, कितने बजे हमने लास्ट व्हाट्सएप खोला था। तो ये एक ऐसी प्राइवेसी सेटिंग है जिसको व्हाट्सएप पर लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आज हम यही देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं व्हाट्सएप पर। वैसे ये मैंने WhatsApp Business खोला हुआ है, लेकिन WhatsApp Business और व्हाट्सएप पर ये सेटिंग करना ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो आप अपने व्हाट्सएप पर या फिर WhatsApp Business पर ये सेटिंग जो है बहुत ही ईजीली कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं जैसे WhatsApp Business पर। WhatsApp Business पर आपको आना है या फिर अपने व्हाट्सएप ऐप पर आना है और ये जो थ्री डॉट्स आपको दिख रहे हैं इनको क्लिक करना है। इनको क्लिक करने के बाद में आप क्लिक करेंगे सेटिंग्स पर। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर प्राइवेसी ये नाम का ये एक सेटिंग दिख रही होगी।
इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले जो आपको ऑप्शन दिख रहा है that is last seen and online, यानी कौन ऐसे लोग हैं जो कि आपका देख सकते हैं कि लास्ट सीन आपने कब किया था व्हाट्सएप को, ऑनलाइन लास्ट आप कब थे, तो आप यहाँ से चूज कर सकते हो। पहला ऑप्शन है एवरीवन, कि आप सभी को ये अलाउ कर रहे हो कि कोई भी पर्सन जो है आपका लास्ट सीन या फिर ऑनलाइन स्टेटस देख सकता है। दूसरा ऑप्शन है माय कॉन्टेक्ट्स, कि जो पर्सन आपके कॉन्टेक्ट लिस्ट में है सिर्फ वही आपका लास्ट सीन और ऑनलाइन स्टेटस देख पाएगा। उसके अलावा आप चूज कर सकते हो कि इन लोगों को छोड़ के सारे लोग जो हैं मेरा लास्ट सीन और ऑनलाइन स्टेटस देख सकते हैं, तो कुछ लोगों को आप एक्सक्लूड कर सकते हो। और यहाँ पर एक ऑप्शन है नो बडी, यानी कोई भी पर्सन ये नहीं देख पाएगा कि आप कब लास्ट सीन थे, कब आपका ऑनलाइन थे, ये कोई भी नहीं देख पाएगा। उसी की तरह ऑनलाइन जो स्टेटस है आपका, इसको भी हम सेम एज लास्ट सीन कर देते हैं, ठीक है, कि जो मैंने यहाँ पर सेटिंग चूज करी है लास्ट सीन में, वही ऑनलाइन वाली सेटिंग में भी हो जाएगा। तो इसको नो बडी करके सेम एज लास्ट सीन कर दीजिए और आपकी ये सेटिंग लग चुकी है। अब भले आप व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, कितने बजे तक भी ऑनलाइन थे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी पर्सन नहीं देख पाएगा कि आपने लास्ट व्हाट्सएप जो है कब यूज़ किया था। तो ये बड़ी ही बेसिक लेकिन बड़े काम की चीज़ है, जो कि अगर आप चाहें और अगर आपको ज़रूरत है तो आप इस सेटिंग को कर सकते हैं। जब आप व्हाट्सएप पर किसी को मैसेज भेजते हैं तो कैसे पता चलता है कि उस पर्सन ने आपका मैसेज देखा है या फिर नहीं देखा है? वो पता चलता है रीड रिसीट से। यानी जब भी आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो वहाँ पर वन टिक का मतलब होता है आपकी तरफ से मैसेज चला गया है, टू टिक्स का मतलब होता है कि मैसेज डिलीवर हो चुका है, और जब वो दोनों टिक्स ब्लू हो जाएं तो इसका मतलब होता है कि उस पर्सन ने आपका मैसेज पढ़ लिया है। अब कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ बिजी होते हैं, उस टाइम रिप्लाई देने के मूड में नहीं होते, या फिर किसी का मैसेज देख के गलती से हम उसको इग्नोर कर देते हैं, या फिर कई बार जानबूझ के भी इग्नोर कर देते हैं। तो ऐसे में सामने वाले को ये ना पता चले कि हमने उसका मैसेज देख लिया है नहीं देख लिया है, यानी कैसे आप व्हाट्सएप पर अपनी जो रीड रिसिप्ट्स हैं उनको ऑफ कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये भी बहुत ही बेसिक लेकिन बहुत सारे लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा था, तो I thought कि इस पर एक वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं हम व्हाट्सएप पर, और व्हाट्सएप पर ये जो रीड रिसीट्स हैं कैसे इन्हें हम ऑफ कर सकते हैं ये देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम आ जाते हैं whatsapp business पर। वैसे व्हाट्सएप पर भी अगर आप यूज़ कर रहे हैं, whatsapp business नहीं यूज़ कर रहे तो भी सेम ही ये सेटिंग है। तो चाहे आप whatsapp business यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप व्हाट्सएप नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं, दोनों में सेम सेटिंग्स होंगी। तो आपको करना क्या है, ये जो व्हाट्सएप के आगे जो आपको थ्री डॉट्स दिख रहे हैं इन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको सेटिंग्स पर जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको प्राइवेसी नाम की एक सेटिंग मिल रही होगी। प्राइवेसी पर आप जब क्लिक करेंगे तो इसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है रीड रिसीट्स, ठीक है। रीड रिसीट्स का मतलब है कि रीड रिसीट्स जो मैंने आपको बताया, जो ब्लू टिक आ जाता है दैट इज़ uh, हमारी रीड रिसीट, इससे ये पता चल जाता है कि सामने वाले ने हमारे मैसेजेस देखे हैं या नहीं देखे हैं। तो अब इसको हम सिंपली ऑफ कर देंगे तो कोई भी पर्सन नहीं देख पाएगा कि हमने उसका मैसेज रीड कर लिया है या नहीं। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ है कि अगर आप किसी ग्रुप में एडेड हैं तो उस ग्रुप के लिए, लेकिन उस ग्रुप के जो सारे मेंबर्स हैं अगर किसी मैसेज को सीन कर लेंगे जो आपने भेजा है या किसी ने भी भेजा है, तो उस पर ऑटोमेटिकली रीड रिसीट्स आ जाएंगी। भले आपने ये रीड रिसीट्स ऑफ कर रखी हैं, लेकिन ग्रुप्स के लिए ये काम नहीं करती हैं। तो बस ये चीज़ आपको थोड़ी सी याद रखनी है, ऐसा ना हो किसी पर्सन का आपने मैसेज रीड कर लिया है लेकिन सेम मैसेज जो है ग्रुप में आपने रीड कर लिया है तो उस पर्सन को पता चल जाएगा कि ग्रुप के अंदर आपने वो मैसेज रीड कर लिया है लेकिन एक्चुअल में नहीं किया है, तो काफी प्रॉब्लम में फंस सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से बहुत ही सिंपली सिर्फ एक ही मिनट के अंदर आप अपनी रीड रिसीट जो है ऑफ कर सकते हो। और इसको वापस अगर आपको ऑन करना है तो सिंपली इसको इनेबल कर दीजिए और बैक आ जाइए। अगर आपका फ़ोन कहीं गुम जाए या फिर कहीं चोरी हो जाए या फिर किसी भी रीज़न की वजह से आपका फ़ोन क्रैश हो जाए या व्हाट्सएप क्रैश हो जाए, तो ऐसे में कैसे आप अपनी व्हाट्सएप चैट्स को, व्हाट्सएप डेटा को रिकवर करेंगे? तो इसके लिए आपको पहले व्हाट्सएप पर कुछ बैकअप सेटिंग्स करनी होंगी और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं इंपॉर्टेंट सेटिंग्स की बात करेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। आज whatsapp business चाहे आप चला रहे हैं या फिर आप नॉर्मल व्हाट्सएप चला रहे हैं, दोनों में ही ज़रूरी है कि आप अपनी बैकअप सेटिंग्स करके रखें, जिससे इन केस कुछ भी आपका अगर डेटा मिस हो जाता है, फ़ोन चोरी हो जाता है या गुम जाता है, जो कि बहुत ही यूजुअल सी चीज़ है, तो ऐसे में आप अपनी जो व्हाट्सएप डेटा है उसको रिकवर कर पाएंगे। तो whatsapp business के लिए ये सेटिंग करना तो आपको बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए चलते हैं हमारे फ़ोन पर। तो देखिए ये आ चुके हैं हम अपने whatsapp business के ऊपर। सेम जो सेटिंग है वो आप व्हाट्सएप में भी आपको मिल जाएगी, तो वहां पर भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ये जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं इनको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप जाएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा चैट्स का, ठीक है। तो चैट्स पर आपको क्लिक करना है और सबसे लास्ट में आपको स्क्रॉल डाउन करना है। सबसे लास्ट में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, दैट इज चैट बैकअप, ठीक है। अब चैट बैकअप का मतलब है कि किसी स्टोरेज में, किसी क्लाउड में आपका जो भी व्हाट्सएप का डेटा है, व्हाट्सएप चैट्स हो गई, व्हाट्सएप का मीडिया हो गया, डिटेल्स हो गई, वो सारी कहीं सेव हो रही हैं। और डोंट वरी, आपका पर्सनलाइज्ड स्टोरेज होगी, ऐसा नहीं है कि कोई भी इसको एक्सेस कर ले, नहीं। तो अब यहाँ पर लास्ट बैकअप जो हमारा हुआ है वो कभी नहीं हुआ, मतलब नेवर नेवर आया हुआ है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर बैकअप पर क्लिक करेंगे, ठीक है, कि हम चाहते हैं कि हमारा जो व्हाट्सएप डेटा है वो बैकअप हो जाए। अब यहाँ पर क्या हुआ कि लोकली यानी इसी फोन के अंदर हमारा एक बैकअप बन चुका है और वो जो है सेव हो रहा है। लेकिन ऑब्वियसली बात है, फ़ोन चोरी हो सकता है, फ़ोन गुम सकता है, फ़ोन चेंज हो सकता है, तो ऐसे में हमारे लिए ज़रूरी है कि हम गूगल ड्राइव पर जाकर अपने डेटा को सेव करें और उसका बैकअप प्लान बनाएं, ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपनी गूगल ड्राइव सेलेक्ट करनी पड़ेगी, यानी गूगल अकाउंट आपको लिंक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए नीचे गूगल ड्राइव सेटिंग्स आ रहा है और यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है गूगल अकाउंट। तो जब मैं इस पर क्लिक करूंगी तो अब यहाँ पर जो भी मेरे इस फोन में लॉग्ड इन है, जो भी मेरे जीमेल अकाउंट, वो यहाँ पर आ रहा है। अगर आप कोई दूसरा अकाउंट ऐड करना चाहते हो तो आप ऐड अकाउंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में आप यहाँ पर सिंपली साइन इन कर सकते हैं अपना पासवर्ड डालकर, ठीक है। तो अब मैं आ जाती हूँ और इन्हीं में से ही कोई जो आईडी है वो मैं चूज कर लेती हूँ, ठीक है। तो let's say कि मैंने ये वाली जो आईडी है जीमेल आईडी, ये मैंने यहाँ पर चूज कर ली है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आपसे परमिशंस मांग रहा है, तो इसको हम अलाउ कर देते हैं। और अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है that is backup to Google Drive, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से आप पूछ रहा है कि कितना फ्रिक्वेंटली आप चाहते हैं कि आपका ये बैकअप होता रहे, तो यहाँ पर आप इसको डेली भी रख सकते हैं, तो डेली आपका ये जो बैकअप है ये सेव होता रहेगा। अगर आप चाहते हैं इतनी ज़्यादा मेरी चैट्स नहीं है तो आप इसको वीकली भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर आप चाहें तो only when I tap backup, यानी जब मैं व्हाट्सएप सेटिंग्स में आकर बैकअप क्लिक करूंगा सिर्फ तभी ही जो है व्हाट्सएप बैकअप जो है क्लाउड में जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं जाना चाहिए। तो ये भी आप चूज कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इसको जैसे वीकली कर रही हूँ। वीकली करने के बाद में अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं। पहला बैकअप यूजिंग सेल्यूलर, यानी आपके मोबाइल के डेटा का यूज करके भी बैकअप हो जाए, तो ये भी आप इनेबल कर सकते हो कि कभी अगर मैं मोबाइल डेटा से कनेक्टेड हूँ, वाईफाई से नहीं कनेक्टेड हूँ, तो भी बैकअप होता रहे, ठीक है। दूसरी चीज है यहाँ पर इंक्लूड वीडियोस, क्या आप चाहते हैं कि वीडियोस भी बैकअप हो जाएं क्योंकि चैट्स हो जाएंगी, आपकी इमेजेस हो जाएंगी, लेकिन अगर आप वीडियोस भी इंक्लूड करना चाहते हो तो आप इसको इनेबल कीजिए, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि वीडियोस बहुत ज्यादा टाइम भी लेती हैं और स्पेस भी कवर करती हैं, ठीक है। तो मैंने ये सेटिंग्स यहाँ पर एक्टिवेट कर दी और अब जैसे मैं बैकअप पर क्लिक करूंगी तो अब देखिए अब जो बैकअप लोकली यहाँ पर हो रहा था as well as Google Drive पर भी ये जो बैकअप है ये चला जाएगा। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए हमारा बैकअप जो है ये अपलोड हो रहा है और यहाँ पर जो नेवर लिखा हुआ है वो चेंज होके और अभी की करंट का टाइम आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये बैकअप हो चुका है। अब आप इसको अगर ऑफ करना चाहते हो, ठीक है, तो जैसे बैक टू गूगल ड्राइव आ गया तो इसको आप नेवर कर दीजिए, ठीक है। तो बस ये नेवर हो गया, तो अब कभी भी आपका जो डेटा है वो गूगल ड्राइव पर सेव नहीं होगा। तो अब चलो ये तो बात होगी बैकअप की, लेकिन ये जो बैकअप किया हुआ जो डेटा है उसको कैसे रिकवर करें। तो इसको रिकवर करने के लिए जब आप अपने फोन में, किसी भी फोन में, दुनिया के किसी फोन में जब आप अपना व्हाट्सएप लॉगिन करेंगे सेम फोन नंबर से, जिस फोन नंबर से हमने बैकअप किया है उसी फोन नंबर से जब आप बैकअप करेंगे तो उस केस में क्या होगा, वो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे अपना फोन नंबर डालेंगे, ओटीपी डालेंगे, आपसे वो पूछा जाएगा लुक फॉर चैट बैकअप्स। वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यही सेम ईमेल आईडी जो है पुट करनी होगी। सेम ईमेल आईडी आप डालेंगे तो इसकी क्लाउड पर जो भी डेटा सेव पड़ा है वो सारा डेटा बैकअप में आ जाएगा, मतलब वो सारी चैट्स आपको एज इट इज देखने लग जाएंगी, जैसे कि अभी यहाँ पर चैट्स हैं। तो ये बहुत ही सही चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके पास बहुत सारा डेटा होता है व्हाट्सएप पर, बहुत सारी चैट्स होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप WhatsApp Business यूज़ कर रहे हो तो ऐसे में आपके क्लाइंट्स का सारा डेटा चला जाएगा, किसने परचेजिंग की है किसने नहीं की है, सारे लेबल्स चले जाएंगे, तो वो आप बिल्कुल भी नहीं चाहते। By the way WhatsApp business का कंप्लीटली फ्री कोर्स चल रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक उठा लो, सारी वीडियोस देखना, एक भी मिस मत करना। तो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप डेटा को बैकअप कर सकते हो और बाद में रिकवर भी कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना and don't forget to subscribe WsCube Tech. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग।